हाँ जी दोस्तों, तो अपन आज अपने Free Fastrack Batch जो ऑडिट का चल रहा है उसका chapter number 7.2 that is CARO 2020 and companies act. Companies act तो वैसे कोर्स हट गया, पर कंपनीज एक्ट कुछ सेक्शन है 743 के कुछ पार्ट सब सेक्शन ये अपने कोर्स में, वो अपन चलो बाद में इसको हटाओ भी मतलब देखेंगे। पर कारो आज अपन मेन अभी डील करेंगे। तो caro 2020 सर बिल्कुल करने वाले हैं अपन, जो अपना ऑडिट का बिल्कुल फ्री, बिल्कुल फ्री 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 वाला फास्ट ट्रैक बैच चल रहा है अपना ऑडिट का पूरा का पूरा। आपको जो फास्ट ट्रैक बैच चल रहा है ना वो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा सर। और इस फास्ट ट्रैक बैच का मतलब सारे चैप्टर तो मिलेंगे आपको यूट्यूब पे, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। मेन पता है क्या चीज चल रही है, अंडरस्टैंडिंग तो पूरी चली रही है भाई, अंडरस्टैंडिंग तो करनी करनी है, कभी कुछ छोड़ना नहीं। अंडरस्टैंडिंग तो मैं बोल रहा हूँ करना, कभी सब कुछ छोड़ना ही नहीं है। प्लस अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ अपन यहाँ पे ना रट्टाफिकेशन भी साथ में कर रहे हैं, क्योंकि जब तक आप आईसीआई की चीजें वगैरह साथ में एक साथ नहीं लिखोगे, लैंग्वेज कीवर्ड्स वगैरह, तब को आपको आईसीआई मार्क्स नहीं देगी। रट्टाफिकेशन ट्रिक निभाने की जिम्मेदारी भी मैंने ही ले रखी है, वो भी मैं ही करा रहा हूं, ठीक है ना। और बाकी ये तो चलो शुरू करते हैं बाकी। तो ये हो गया आपको डिसेंबर हो गया, ये इसी बुक से हो रहा है, अपनी ऑडिट की बुक है, बिल्कुल चार्ट टेबुलर फॉर्मेट में आपको दिख रही होगी, बिल्कुल सुंदर सी बुक है चार्ट टेबुलर फॉर्मेट में, जिसके अंदर ओनली 530 पेजेस के अंदर ऑडिट कंप्लीट हो गई 100% भाई कुछ नहीं छोड़ा है, एज पर आईसीआई लैंग्वेज है, पूरी चार्ट के अंदर है, टेबुलर फॉर्मेट के अंदर है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। प्लस 530 पेजेस के अंदर क्वेश्चन तो कवर है, साथ साथ कॉन्सेप्ट भी कवर है और क्वेश्चन भी कवर है, मतलब दोनों के दोनों कवर है। इस बुक के अलावा आपको और कुछ नहीं देखना है, ओवरऑल बात इतनी है, ठीक है ना। तो सर ये रही अपनी चार्ट टेबुलर फॉर्मेट वाली बुक, पूरी चार्ट टेबुलर। ये देखो ये कॉन्सेप्ट हो गया, इस कॉन्सेप्ट के नीचे क्वेश्चन हो गया, वैसे सेम कॉन्सेप्ट हो गया, इसके नीचे क्वेश्चन हो गए, कलरफुल बुक है, बोल्ड हाईलाइटेड सब मिल जाएगा, हो गया। चलो बाकी मैं अब शुरू करते हैं चैप्टर। तो भाई caro 2020 की रिपोर्टिंग जो है हर ऑडिटर को करनी होती है। क्यों करनी होती है सर? अपन ने पढ़ा हुआ था ऐसे 700 ऐसे 700 में ऑडिट रिपोर्ट बनाते हैं, उसके अंदर एक ऑडिट रिपोर्ट, एक ऑडिट रिपोर्ट अलग से बनती है, उसके अंदर एक पॉइंट था अदर रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से क्या ऑडिटर को कोई भी रिपोर्टिंग करनी है क्या? हाँ भाई, तो ये वही अदर रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऑडिटर को रिपोर्टिंग करनी है caro 2020 की। कंपनीज एक्ट बोलता है कि आप एक ऑडिट रिपोर्ट ऐसे 700 की तो अलग बन गई, उसको छोड़ो, उसके अलावा एक caro 2020 की रिपोर्ट हमको एक अलग से ला के और दो। तो सेक्शन 143 सबसेक्शन 11 डील करता है कारो से, section 143 11 of companies act deal करता है कारो से। तो किस किस पे लगती है? हर कंपनी के ऑडिटर को देना है। हाँ भाई, एवरी कंपनी, फॉरेन कंपनी को भी, डॉर्मेंट कंपनी को भी, इलेक्ट्रिसिटी कंपनी को भी, उनकी ब्रांचेस को भी, सबको देना है भाई, सबको देना है। एवरी कंपनी पे एप्लीकेबल है हर ऑडिटर को, इंक्लूडिंग फॉरेन कंपनी भी नोट कर लेना, डॉर्मेंट तक तक, इलेक्ट्रिसिटी तक तक इनको भी देना है, डॉर्मेंट इलेक्ट्रिसिटी को भी देना है, उनकी ब्रांचेस को भी देना है, हर कंपनी की ब्रांचेस को भी देना है। पर सर कुछ तो एक्सेप्शन होगा। हाँ भाई कुछ एक्सेप्शन तो है, कुछ तो हर जगह ऐसे डालता है, बाकी हर कंपनी इंक्लूडिंग फॉरेन पे भी देना है। किस किस को कारो की रिपोर्टिंग नहीं लगती है?
दो, दो तरह के, मतलब दो टाइप अभी हम देखते हैं। फर्स्ट टाइप है सीएफएस ऑडिट पे। एक तो क्या पेरेंट एंटिटी होती है, मतलब एक तो क्या होती है हर एक एंटिटी स्टैंडअलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है हर एक एंटिटी का, फिर उन सबको कॉन्सो बना के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं बहुत सारों का कॉन्सो करके। तो जो स्टैंडअलोन एंटिटी है उन पे तो सीएफ, उन पे तो लग ही रहा है कारो, पर जो सीएफएस बन रहा है ना कारो रिपोर्टिंग अब सीएफएस पे नहीं लगती है। कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हैं ना, उसकी रिपोर्टिंग करते हुए आपको कारो की रिपोर्टिंग नहीं देनी है, उसकी रिपोर्टिंग करते हुए कारो की रिपोर्टिंग नहीं देनी है, ये अपन को ध्यान में रखना है। पर एक क्लोज सीएफएस पे लगेगा, एक क्लोज सीएफएस पे लगेगा, दैट इज क्लोज नंबर 21, ये वाला एक सीएफएस पे लगेगा कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बाकी कुछ भी नहीं लगेगा, ठीक है, वो नीचे पढ़ेंगे अपन। और बाकी किस किस पे नहीं लगता है और बाकी कारो नहीं लगता है, आईबी कॉप्स पे। किस पे लगता है? आईबी कॉप्स पे। Insurance banking, insurance banking, IB, COPS, company under section 8, O से ओपीसी, पी से प्राइवेट कंपनी, छोटी वाली प्राइवेट कंपनी, पी से प्राइवेट कंपनी, छोटी वाली प्राइवेट कंपनी, एस से स्मॉल, एस से स्मॉल, एस से स्मॉल, सीओपीएस आईबी कॉप्स पे नहीं लगता है sir, insurance banking, insurance banking पे नहीं लगता, आईबी कॉप्स इंश्योरेंस बैंकिंग पे नहीं लगता है, इंश्योरेंस बैंकिंग पे नहीं लगता। कंपनीज अंडर सेक्शन 8 जो भी वो एनजीओ टाइप वाली कंपनीज होती है, एनजीओ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, उन पे नहीं लगता है। IB corps, insurance banking, COPS company under section 8, O से ओपीसी, ओपीसी कंपनी पे नहीं लगता है, पी से प्राइवेट कंपनी, छोटी वाली प्राइवेट कंपनी में नहीं लगता, एस से स्मॉल कंपनी पे भी कारो नहीं लगता है। अगर क्वेश्चन में बैंकिंग के क्वेश्चन आ जाए, क्वेश्चन में पूछ लेगा वो कि भाई बैंक के, बैंक के अंदर प्लान दिख रहा है, अब बताओ कि इस पर क्या क्या कारो की रिक्वायरमेंट, कौन कौन से क्लोज लगेंगे, तुमको साफ मना कर देना, क्लोज तो दूर की बात है, इस पर तो कारो रिपोर्टिंग लगती ही नहीं है, बात ही खत्म कर दी सर। उसके बाद अब स्मॉल कंपनी पर लगा कारो नहीं लगता है, ओपीसी स्मॉल पे, तो स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन सर क्या है? स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन है ना, बिल्कुल सर, स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन मतलब वो छोटी कंपनी जो पब्लिक ना हो, पब्लिक होती पहले अपन उसको मान लेंगे वो बड़ी कंपनी स्मॉल नहीं बची तो उस पर कारो लग जाएगा, पब्लिक होती पहले कारो लग जाएगा। तो वो छोटी कंपनी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल और टर्नओवर चार चालीस हो, चार चालीस, चार चालीस तक हो, चार चालीस तक हो, चार चालीस तक हो, पेड अप शेयर कैपिटल और टर्नओवर चार चालीस तक हो, चार करोड़ तक और चालीस करोड़ तक, पेड अप शेयर कैपिटल चार करोड़ तक होना चाहिए उसका मैक्सिमम, और टर्नओवर चालीस करोड़ तक होना चाहिए मैक्सिमम। और ये टर्नओवर कब चेक करेंगे? इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर, पिछले साल, ध्यान रखना, पॉइंट नोट करना है वाला, पिछले साल के टर्नओवर की बात हो रही है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट पे ध्यान रखना, टर्नओवर पिछले साल का देखेंगे अपन, चार चालीस के अंदर टर्नओवर पिछले साल का देखेंगे। तो अगर ये कंडीशन पूरी हो गई तो उसको छोटी कंपनी मान के अपन उस पर कारो नहीं लगाएंगे। पर छोटी कंपनी नहीं होगी अगर वो अंडर सेक्शन 8 है, एक्सेप्शन में दे रखा है, it should not be section 8 company. अगर सेक्शन 8 है तो मतलब कारो लग जाएगा क्या सर? हाँ लग जाना चाहिए था, क्योंकि उसको स्मॉल में नहीं आता। पर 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 यहाँ पे छोटी वाली कंपनी, यहाँ पे अंडर सेक्शन 8 को भी एग्जेम्पशन दे रखी है, चाहे वो अंडर सेक्शन 8 हो, छोटी नहीं है माना, स्मॉल नहीं है, पर फिर भी उसको एक्सेप्शन तो मिल ही रखा है ना। और बाकी वो होल्डिंग और सब्सिडरी नहीं होनी चाहिए स्पेशल एक्ट कंपनी की। कोई भी कंपनी स्पेशल एक्ट से फॉर्म हुई हो, कोई भी कंपनी स्पेशल एक्ट से फॉर्म हुई है, लाइक कोई भी एक्स वाई जेड पीएसयू है वो स्पेशल एक्ट से फॉर्म हुआ है, अब ना तो उसकी होल्डिंग होनी चाहिए ना उसकी सब्सिडी होनी चाहिए। मतलब ये दोनों कंपनी ए और बी, ए इस पीएसयू जो स्पेशल एक्ट कंपनी है, कौन सी स्पेशल एक्ट कंपनी, इसकी होल्डिंग है ए, तो ए पे ए को कभी स्मॉल नहीं मानेंगे, बी इसकी सब्सिडरी है तो बी को कभी स्मॉल नहीं मानेंगे। तो पापा है बच्चा, पापा है बच्चा ऑफ स्पेशल एक्ट कंपनी, पापा और बच्चा ऑफ स्पेशल एक्ट कंपनी, उसको अपन स्मॉल नहीं मानेंगे, ठीक है। तो होल्डिंग सब्सिडी नहीं होनी चाहिए स्पेशल एक्ट कंपनी की, तो उस पर नहीं लगेगा। तो स्मॉल कंपनी क्या होगी, चार चालीस, चार चालीस पेड शेयर कैपिटल टर्नओवर, और या अप टू लिमिट कब तक, up to greater than equal to, मतलब दोनों साइन लगेगा यहाँ पे, sorry less than equal to, ठीक है। इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर पिछले साल का चेक करना है इसके अंदर। प्राइवेट कंपनी पे भी नहीं लगता सर, आप बोल रहे हो प्राइवेट कंपनी ओनली छोटी वाली, मैं बोल रहा हूँ ओनली छोटी वाली प्राइवेट कंपनी पे नहीं लगता, बड़ी वाली पे तो लगेगा। छोटी का मतलब क्या होता है, छोटी का मतलब एक तो सेम जो अपन ने पढ़ा कि वो किसी भी पब्लिक कंपनी की, पब्लिक कंपनी की ना तो वो होल्डिंग होनी चाहिए ना वो सब्सिडी होनी चाहिए। अगर कोई भी प्राइवेट कंपनी की सब्सिडरी या फिर होल्डिंग है, मतलब सॉरी पब्लिक कंपनी की होल्डिंग या फिर प्राइवेट है या फिर पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी प्राइवेट है, तो इन प्राइवेट कंपनी को अपन छोटी नहीं मानेंगे, क्योंकि आपकी होल्डिंग या फिर आपकी सब्सिडरी पब्लिक हो गई ना, आपकी होल्डिंग या फिर सब्सिडी आपकी पब्लिक हो गई। तो मैं अगर होल्डिंग या सब्सिडरी हूं किसी भी पब्लिक कंपनी का तो मुझ पे कारो लग जाएगा, तो मुझ पे कारो लग जाएगा, मतलब मैं छोटी प्राइवेट कंपनी नहीं कहलाऊंगा, मतलब छोटी प्राइवेट कंपनी नहीं कहलाऊंगा। प्लस साथ में ये सारी कंडीशन भी पूरी होनी चाहिए, यहाँ पे भी ये दोनों कंडीशन पूरी होनी चाहिए, चार चालीस की दोनों कंडीशन पूरी होनी चाहिए, एंड वर्ड है। तो यहाँ पे भी प्राइवेट कंपनी में ये सारी कंडीशन पूरी होनी चाहिए, सारी की सारी। टॉप, टॉप देखना है अपन को, क्या देखना, टॉप, टी ओ पी, टी से टर्नओवर, टी से टर्नओवर, टी से टर्नओवर, ओ से आउटस्टैंडिंग बोरोइंग, पी से paid up share capital. Turnover जो होना चाहिए ना, टर्नओवर कंपनी का revenue as per schedule three, schedule three का रेवेन्यू में जो भी शेड्यूल थ्री के हिसाब से रेवेन्यू आता है, including revenue from discontinuing operation, discontinuing operation का भी कोई रेवेन्यू वो भी इंक्लूड करके to up to greater than equal to sign है, यहाँ पे भी दस करोड़ तक होना चाहिए। वहां पे अपन ने देखा था टर्नओवर पिछले साल का देखा था, यहाँ पे इस साल का देख रहे हैं, यहाँ पे इस साल का देख रहे हो, टर्नओवर दस करोड़ तक होना चाहिए as per the financial statement, ठीक है ना। टी ओ ओ से आउटस्टैंडिंग बोरोइंग ऑफ बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, आउटस्टैंडिंग बोरोइंग जो भी अपन ने बैंक या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ली, तो ये लिमिट चेक करते वक्त कि आउटस्टैंडिंग बोरोइंग कहां से, बैंक या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लिए, वो लिमिट देखेंगे। अगर अपन ने सर किसी इंडिविजुअल बंदे से लोन लिया है तो उसको नहीं कंसीडर करेंगे, क्रेडिट तो अपन उसको कंसीडर नहीं करेंगे। मतलब यहाँ पे केवल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से जो लोन लिया है वो ही इंपैक्ट करेगा कारो एप्लीकेबिलिटी को, बाकी नहीं करेगा। तो बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन अपन एक करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए अपना, एक करोड़ से ज्यादा, एक करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। Paid up share capital including reserve and surplus, reserve surplus को इंक्लूड करके वो भी एक करोड़ से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो भाई टीओपी रिवेन्यू दस करोड़ तक होना चाहिए, बोरिंग एक करोड़ तक होनी चाहिए, पेड अप शेयर कैपिटल और रिजर्व सरप्लस एक करोड़ तक होना चाहिए। ये लिमिट कब देखनी है, इसी साल देखनी है। उधर कब देखी थी अपन ने टर्नओवर, उधर का था प्रीसीडिंग ईयर का, ठीक है। तो ये जो रिवेन्यू है ना, revenue as per the financial statement का टोटल करके देखेंगे ऑफकोर्स।
जो बोरोइंग है ना, और कैपिटल कब देखेंगे, कैपिटल बैलेंस शीट आइटम है एक तरीके का, तो balance sheet item balance sheet date जो होगी फाइनल उस पर देखेंगे बैलेंस शीट डेट। पर एक बोरोइंग अकेला है, बोरोइंग अकेला वो at any point of time, मतलब पूरा फाइनेंशियल ईयर चल रहा था, पूरा फाइनेंशियल ईयर चल रहा था, यहाँ पे देखेंगे कैपिटल ईयर एंड खत्म होने पे। पर जो बोरोइंग है ना, किसी भी पॉइंट ऑफ पीरियड पूरे साल के अंदर, पूरे साल के अंदर अगर कभी भी एक करोड़ से एग्जिट हो गई, मतलब एक करोड़ से एग्जिट हो गई अगर बोरोइंग, एग्जिट का साइन कैसे लगेगा जो भी है, एक करोड़ से जैसी एग्जिट हो गई बोरोइंग उस वक्त कारो लग जाएगा। चाहे उसने यहाँ पे दो करोड़ हो गई पर ईयर के बीच में ही उसने डेढ़ करोड़ को रीपे कर दिया और पचास लाख की बची बोरिंग, तो भी कारो लगेगा, क्योंकि ड्यूरिंग द ईयर अगर आपकी एक बार भी एक करोड़ के ऊपर लग गई तो कारो लगा देंगे हम। तो, तो बोरिंग के अंदर ये पॉइंट ध्यान रखना। टॉप दस एक एक, टॉप दस एक एक, दस एक एक, वहां पे चार चालीस की लिमिट, यहाँ पे चार चालीस की लिमिट थी, ठीक है ना, यहाँ पे दस एक। तो अपन को कैसे चेक करना है भाई, तुम एक क्राइटेरिया बना लो, क्राइटेरिया बना लो, कभी भी कोई क्वेश्चन आ जाए, कभी भी क्वेश्चन आ जाए, पहले तो देख लेना कि वो इंश्योरेंस, बैंकिंग, स्मॉल, ओपीसी है क्या, अगर है तो नहीं लगेगा। तो मतलब पहले तुमको देखना है कि अगर वो स्मॉल कंपनी है, पहले स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन देख लो, अगर स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन फुलफिल कर जाए, मतलब इमीडिएटली प्रीसीडिंग का चालीस करोड़ टर्नओवर, चार करोड़ टर्नओवर, तो ये अगर कंडीशन पूरी हो जाए तो सब कुछ भूल जाओ, सब कुछ भूल जाओ, तुम पे कारो नहीं लगेगा। अब तुमको आगे वाली कंडीशन ये चेक ही नहीं करनी है, ये चेक ही नहीं करनी है। पर अगर नहीं भाई वो स्मॉल नहीं बन रही, स्मॉल नहीं बन रही तो तुम प्राइवेट ही बहुत रखी, तो क्या फिर प्राइवेट की ये कंडीशन पूरी हो रही है तो उधर उतरना। अगर स्मॉल बन गई बीच में तो बात ही खत्म, आगे को चेक ही मत करो, कारो नहीं लगेगा, चाहे ये लिमिट एग्जिट भी क्यों नहीं हो रही हो, पर स्मॉल है अगर तो कारो नहीं लगेगा। अब अपन ने जो पढ़ा paid up share capital borrowing revenue, यहाँ पे जो पढ़ा है ये, तो इसका मतलब क्या है, मतलब क्या क्या इंक्लूड होगा, बहुत बेसिक है। पेडअप में इक्विटी भी आएगा, प्रेफरेंस भी आएगा, ध्यान रखना प्रेफरेंस भी आएगा, प्लस कोई भी ओरिजिनल शेयर थे जो अपन ने फॉरफिट कर लिए, फॉरफिट कर लिए थे, पर उस शेयर पे जितना उसने अमाउंट भरा था वो भी इंक्लूड होगा, कॉल्स इन अरियर को माइनस होगा, सारे तरीके के reserve, capital reserve, revaluation reserve, security reserve, सब तरह के, हाँ भाई कैपिटल रिवैल्यूएशन रिजर्व भी इधर इंक्लूड करने पड़ेंगे अपन को अकाउंट करते वक्त, सारे पी एंड एल का क्रेडिट बैलेंस भी जोड़ देना, डेबिट बैलेंस को माइनस कर देना ऑफकोर्स। बाकी रिजर्व सारे आ गए, capital, revaluation, security, revenue, equity, preference, दोनों तरह की कैपिटल ले ली, फॉरफिटेड शेयर वाले भी अमाउंट ले लिया, ईसॉप की रिजर्व भी, मतलब सब तरह के रिजर्व इधर डाल दिए इन्होंने। एक्सक्लूड क्या करना है इसके अंदर, share application call in advance, ये कोई कैपिटल थोड़ा ना, share application call in advance तो लाइबिलिटी है ना, लाइबिलिटी है वो कोई कैपिटल थोड़ी ना। बोरिंग कौन सी अपन को इंक्लूड करनी है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से किसी भी तरीके की बोरिंग, बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से किसी भी तरह की बोरिंग, मतलब एक्सक्लूड क्या करना है, अगर इंडिविजुअल से बोरिंग लिए या फिर कोई इंटरेस्ट अक्रू हो गया पर ड्यू नहीं हुआ, अक्रू हो गया पर ड्यू नहीं हुआ, मतलब इंटरेस्ट अक्रू मतलब तो हर महीने टू महीने अक्रू, हर हर दिन अक्रू होता है। अपन ने कोई लोन लिया उसका इंटरेस्ट तो हर दिन चलता है ना, one by three sixty five, two by three sixty five, पर अपन को रीपे कब करना है इंटरेस्ट, मतलब ड्यू कब होगा, वो तो मंथ एंड पे होगा ना, जब डेट की थर्टी आ जाएगी। तो अगर अपन यहाँ पे कारो देख रहे हैं पर अभी तक ड्यू नहीं होना, केवल अक्रू हुआ है पर मंथ एंड पे, उसकी लाइबिलिटी कब क्रिएट होगी, मंथ एंड पे क्रिएट होगी, तो उसको इंक्लूड नहीं करना है, ड्यू नहीं हुआ अभी तक, केवल अक्रू हुआ है। पर अगर अक्रू भी हो गया और ड्यू भी हो गया तो इंक्लूड करना है, तो इंक्लूड करना है। तो बैंक वगैरह से और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से जो भी बोरिंग लेंगे, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो, लॉन्ग टर्म हो, क्रेडिट कार्ड हो, कुछ भी हो, बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से किसी भी तरह की बोरिंग ली तो सारे इंक्लूड कर लेंगे अपन।
बैंक, एनबीएफसी, एफआईसी कुछ भी ले लिया, term demand, CC, OD, export bill, short term, long term, secure, unsecure, credit card outstanding, कुछ भी ले लिया अपन ने। और जो नॉन फंड फैसिलिटी कन्वर्ट हो चुकी है, जो नॉन फंड फैसिलिटी कन्वर्ट हो चुकी है फंड बेस में, किसी के लिए अपन ने गारंटी दी थी पांच करोड़ की गारंटी दी थी, अब वो गारंटी अभी तक काउंट नहीं होगी क्योंकि वो नॉन फंड बेस्ड, अभी तक गारंटी दी असली में अपनी लाइबिलिटी नहीं है, पर वो गारंटी किसी ने ब्रीच कर दी, मतलब अब अपनी लाइबिलिटी आ गई, पर वो अब अपनी अपनी लाइबिलिटी कन्वर्ट हो गई ना, गारंटी ब्रीच होती है पहले एलसी बीजी गारंटी, तो यहाँ पे कन्वर्ट हो गए, तो वो अपने काउंट करना पड़ेगा। रिवेन्यू मतलब शेड्यूल थ्री के हिसाब से जो भी रिवेन्यू होता है, रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दोनों मिला के, share product, services, non financial income, interest income, dividend income, fix asset investment बेचने पे कोई गेन लॉस हुआ है तो वो भी काउंट करना पड़ेगा, कोई भी दूसरी non operating income net of expense, वो भी डाउनलोड, वो भी अपन को काउंट करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी जीएसटी वगैरह थोड़ी ना इंक्लूड करेंगे अपन, रिवेन्यू थोड़ी ना होता है जीएसटी अपन ने किसी रिकवर करा तो एडवांस लिया तो रिकवर वो थोड़ी ना होता है GST, GST excise duty advance वो एक्सक्लूड करेंगे, ये एक्सक्लूड करेंगे अपन। कारो लगेगा क्या है जो ये अंडर सेक्शन एट कंपनी पे नहीं लगता ना, अंडर सेक्शन एट कंपनी पे भाई IB corp C under C से होता है company under section eight. Borrowing करी है उसने सत्तर लाख की फ्रॉम ईच बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दोनों से अलग अलग, तो सत्तर प्लस सत्तर कितना हो गया भैया, ये हो गया वन पॉइंट फोर करोड़, तो लग जाएगा कारो, हाँ भाई बिल्कुल लग जाएगा, एक करोड़ से ऊपर चले गई बोरोइंग। और हर क्वेश्चन में अभी जो क्वेश्चन है उसमें कोई भी स्मॉल कंपनी नहीं चेक करेगा अपन। अब बेसिक डाउट मेरे पास बच्चों का आता है कि इसमें स्मॉल कंपनी क्यों नहीं देखा, क्योंकि अभी तक जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं ना अभी तक आईसीएआई के, उसमें आईसीएआई ने कभी प्रीसीडिंग ईयर का डाटा ही नहीं दिया। अपन को स्मॉल कंपनी देखने के लिए प्रीसीडिंग ईयर का टर्नओवर देखना पड़ता है चालीस करोड़ का, प्रीसीडिंग ईयर का कहीं पे डाटा ही नहीं दिया आईसीएआई ने, तो अपन इसलिए स्मॉल कंपनी देख ही नहीं पाते अपन उसके अंदर, वो इशू है। ये तुम डाउट पहले क्लियर करके चलना पहले। Paid up share capital one point four lakh है, मतलब एक करोड़ से ज़्यादा हो गया, पर इसके अंदर नेट ऑफ एक्साइज फिफ्टी लाख वगैरह उसके नेट ऑफ एक्साइज कर रखे है अपन को, मतलब ये ऐड थोड़ी ना रखने हैं, ये माइनस करना है, वो ठीक है, वो चलो छोड़ो। कैपिटल रिजर्व पचास लाख तक है, सेल्स छः करोड़ तक है, सेल्स दस करोड़ तक है, कैपिटल रिजर्व भी एक करोड़ तक है, तो कारो एप्लीकेबल नहीं होगा। पर जो सेल्स है ना वो before deducting trade discount of दस लाख है, तो उसके आंसर से पहले तो दस लाख का डिस्काउंट माइनस करो, सेल रिटर्न हो गई नाइन्टी फाइव लाख की, वो भी माइनस करो, प्लस सर, सर्विस आपने कोई दी है दस करोड़ दस लाख की, वो भी नहीं लिया, वो दस लाख की इंक्लूड करो, तो दस लाख प्लस होंगे point nine five point ten minus होंगे तो फाइव पॉइंट फाइव करोड़, कारो एप्लीकेबल नहीं है। ये देखो paid up share capital, revenue reserve, capital reserve, ये माइनस होगा और बाकी सब ऐड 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 होंगे, पी एंड का डेबिट बैलेंस, तो अब इसको प्लस माइनस करने के बाद आ रहा है नाइन्टी एट लाख, तो कारो एप्लीकेबल नहीं होगा। अब सर अपनी कारो रिपोर्टिंग असली के अंदर शुरू हो गई है। अब कारो रिपोर्टिंग के अपन अपन क्लोजेस पढ़ने वाले। अब इसके पहले एक चीज ध्यान रखो, ये कारों के जो क्लोज नंबर है ना, कारों के जो क्लोज नंबर है 21 क्लोजेस है कारों के अभी अपने, तो इन 21 क्लोजेस के मार्क्स है क्या सर? हर एक क्लोज को बिल्कुल मार्क्स है, बिल्कुल मार्क्स है, हर एक क्लोज के एक या दो मार्क्स मिलते हैं एग्जाम के अंदर। तो आपको क्लोज नंबर याद करने हैं। सर कैसे याद करने हैं, आप कराओगे ना? बिल्कुल मैं ही कराऊंगा, मैंने बोला ना मैं ही याद कराऊंगा। अभी कराओगे? अभी नहीं कराऊंगा, अभी नहीं कराऊंगा, इसकी नेक्स्ट वीडियो मैं अलग से डालूंगा, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं तुमको याद करा दूंगा। इसके अंदर अपन समझने और अंदर के कंटेंट को याद करने की कोशिश करते हैं। जो कारों के क्लोज नंबर है ना वो याद कराने की मैं नेक्स्ट अलग से वीडियो डाल दूंगा, पाँच दस मिनट की होगी, बहुत ईजिली याद कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली उसके अंदर, ठीक है ना। वो मैं अलग से करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं उसका। तो चलो अब सर ये अपन पढ़ रहे हैं पैरा थ्री क्लोज नंबर वन, इसको कैसे पढ़ेंगे? पैरा थ्री क्लोज नंबर वन। तो अब क्या क्या होगा? फर्स्ट वाला क्लोज डील करता है पीपीई से। सर पीपीई से डील करता है, इसके अंदर पीपीई का अपन को कुछ नहीं देखना है कि क्या एंटिटी ने एडिक्वेट रिकॉर्ड मेंटेन करके, कोई भी उसके पास प्लांट प्रॉपर्टी है तो क्या उसके एडिक्वेट रिकॉर्ड मेंटेन कर रखे है पीपीई ने, और जो रिकॉर्ड है, जो रिकॉर्ड है मतलब बुक्स के अंदर, बुक्स है ना, बुक्स के अंदर दिख रखा है कि दस करोड़ की पीपीई, बुक्स के अंदर दस करोड़ की पीपीई आ रही तो मैं उसकी फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं करूंगा कि दस करोड़ की पीपीई असली के अंदर थी या नहीं। ये तो मान लो तुम बुक्स बुक्स के अंदर आ रहा था दस करोड़ का लैंड, दस करोड़ का लैंड आ रहा था पीपीई। अब मैं उसकी फिजिकल वेरिफिकेशन की एंटिटी करी है क्या कि वो दस करोड़ बुक्स में वो दिख रहा है, फिजिकली वहां पे लैंड है भी या फिर नहीं है, वहां पे तो कुछ भी नहीं है, पानी है वहां पे तो समुद्र है, बिल्डिंग नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो वो असली में। और अगर वहां पे बिल्डिंग है भी, है बिल्डिंग, तो क्या असली में मेरे ऊपर वो ओनरशिप मेरी है क्या बिल्डिंग की, मतलब उसकी टाइटल डीड किसके नाम पे, उसकी टाइटल डीड किसके नाम पे, बुक्स में दिख रहा था मतलब रिकॉर्ड के अंदर दिख रहा था है, तो उसकी फिजिकल वेरिफिकेशन करो, पर उसका टाइटल डीड किसके नाम पे, मतलब वो मेरे नाम पे होना चाहिए, टाइटल डीड मेरे नाम पे होना चाहिए था। ये तो मैं बाद में कराता हूँ, ये तो भी बाद में आएंगे। तो तीन पॉइंट तो यहाँ पे हो गए अपने पीपीई के अंदर। मतलब जितनी भी आपके पास पीपीई है, जितनी भी पीपीई है प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, उसका एडिक्वेट रिकॉर्ड हर एक एंटिटी को, एंटिटी ने मेंटेन करा या नहीं करा है, ऑडिटर ये चेक करेगा, ये चेक करेगा कि एडिक्वेट रिकॉर्ड मेंटेन करा है नहीं करा है पीपीई का, including intangible assets, intangible assets का भी आपको रिकॉर्ड प्रॉपर्ली मेंटेन करना है। एडिक्वेट रिकॉर्ड मेंटेन करा है नहीं करा है पीपीई का वो देखना है, including intangible assets, intangible assets का भी आपको प्रॉपर्ली मेंटेन करना पड़ेगा रिकॉर्ड्स, ठीक है। अब आपने जो असेट बुक्स के अंदर थी दस करोड़ की रिकॉर्ड के अंदर दिख रहा था, उसका फिजिकल वेरिफिकेशन भी तो करो असली में है या नहीं है, और उसके बाद ओनरशिप भी तो चेक करो, ओनरशिप भी मेरी बिल्डिंग है दिख रही है फिजिकल वेरिफिकेशन में, पर उसकी ओनरशिप मेरे पे होनी चाहिए, मतलब टाइटल डीड मेरे नाम पे होनी चाहिए। तो फिजिकल वेरिफिकेशन और टाइटल डीड अब उसके पॉइंट हो जाएंगे। फिजिकल वेरिफिकेशन, क्या मैनेजमेंट उसका रीजनेबल इंटरवल पे फिजिकल वेरिफिकेशन करता है क्या, क्या पीपी का मैनेजमेंट रीजनेबल इंटरवल पे करता है क्या? कोई भी डिस्क्रिपेंसी अगर आपको मिली कि भाई बुक के अंदर तो दस करोड़ दिखी हुई थी पर असली के अंदर मैं फिजिकल वेरिफिकेशन कर रहा हूँ तो इसमें तो मतलब क्या असली में बुक के अंदर पांच मशीनरी दिख रही थी पर मैं फिजिकल वेरिफिकेशन करने आया तो चार मशीन, एक मशीन तो गायब है, तो कोई भी डिस्क्रिपेंसी अगर आपको मिली तो उसको बुक्स के अंदर प्रॉपरली डील कर लो, बुक्स के अंदर प्रॉपरली डील कर लो, ठीक है। एक तो प्रॉपरली रिकॉर्ड रखना है आपको, मेंटेन करना है, और वो मेंटेन इंटेंजिबल असेट का भी करना है, मेंटेन इंटेंजिबल असेट का भी करना है। फिर फिजिकल वेरिफिकेशन करना है रीजनेबल इंटरवल पे, हर को मैनेजमेंट को, मैनेजमेंट को रीजनेबल इंटरवल पे, मैनेजमेंट को रीजनेबल इंटरवल पे, मैनेजमेंट बोला हूं मैं, मैनेजमेंट को रीजनेबल इंटरवल पे फिजिकल वेरिफिकेशन।
करना है। और अगर कोई भी डिस्क्रिपेंसी मिली तो बुक्स ऑफ अकाउंट में प्रॉपर्ली डील करिए नहीं करिए, पांच मशीन की चार हुई तो एक को राइट ऑफ करो बुक्स के अंदर, एक को राइट ऑफ करो उड़ाओ आपकी बुक्स से, ठीक है। तो अब रीजनेबल इंटरवल का मतलब क्या होता है? रीजनेबल इंटरवल का मतलब ऐसे तो जनरली डिपेंड करता है सर्कमस्टेंस टू सर्कमस्टेंसेस कि कितनी रिस्की असेट है, कहाँ पे असेट पड़ी है, बॉर्डर पे पड़ी तो कैसे जाएंगे चेक करने, तो सब डिपेंड करता है। पर एटलीस्ट एनुअल वेरिफिकेशन तो हर मैनेजमेंट को करना ही है, एनुअल वेरिफिकेशन तो करना ही करना है। पर अगर फिर भी एनुअल वेरिफिकेशन भी नहीं हो पा रहा, अगर एनुअल वेरिफिकेशन भी नहीं हो रहा तो कम से कम ये कर लो, कम से कम ये कर लो कि सारी असेट आपकी कम से कम तीन साल में एक बार वेरीफाई हो जाए। ऐसा कोई प्लान बनाओ कि इस साल टोटल दस असेट है, इस साल तीन असेट कर ली अपन ने, अगले साल तीन असेट कर ली, फिर उसके अगले साल चार असेट वेरीफाई कर ली, तो तीन साल के अंदर सारी असेट कवर हो गई अपनी। तो एटलीस्ट तीन साल में सारी की सारी असेट कवर हो जाए, ऐसा कम से कम करना आप, है ना। तो ठीक है, फिजिकल वेरिफिकेशन ऐसा करना है, रीजनेबल इंटरवल पे करना है, कोई भी डिस्क्रिपेंसी हो तो उसको बुक्स में डील कर लो। फिर टाइटल डीड मेरे नाम पे होनी चाहिए, टाइटल डीड उसकी मेरे नाम पे होनी चाहिए सर। तो क्या जो भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है जो लीज के अलावा, मतलब लीज की लीज के अलावा मतलब बताता हूं मैं, इमूवेबल प्रॉपर्टी की सारी जितनी भी है वो मेरे नाम पे ही है ना। पता चला कोई डायरेक्टर के नाम पे है, कोई मेरे पड़ोसी के नाम पे है, तो अगर दूसरों के नाम पे तो मैं मेरी बुक्स ऑफ अकाउंट में क्यों दिखा रहा हूँ भाई, वो तो दूसरों के नाम पे आपकी बुक्स में क्यों दिख रही है वो प्रॉपर्टी। तो जितनी भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है जो आपकी बिल्डिंग वगैरह दिख रही है, मशीनरी दिख रही है, वो आपके नाम पे है ना, उसकी टाइटल डीड। इमूवेबल प्रॉपर्टी की title deed held in the name of company, company के नाम पे, एक्सेप्ट लीज्ड असेट जो लीज पे ली हुई है। लीज असेट तो लेजर के नाम पे होगी ना, ले, लेजर, हाँ लेजर के नाम पे होगी ना, वो लेजर के नाम पे होगी लीज असेट, तो बस उसका एक लीज का एक डीड हो गया आपका, लीज की डीड होगी ना, एग्रीमेंट वगैरह, वो आपके नाम पे होना चाहिए, बाकी असेट तो दूसरे के नाम पे होगी, ठीक है। तो इमूवेबल प्रॉपर्टी सारी कंपनी के नाम पे होना चाहिए। अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी कंपनी के नाम पे नहीं है तो आपको प्रॉपर्टी लिखना पड़ेगा कि क्यों नहीं है, एक तो कौन कौन सी नहीं है और क्यों नहीं है, कि आपके पास कोई डिस्प्यूट है या क्या है, मतलब यहाँ पे रीजन लिखना पड़ेगा कि क्यों कंपनी के नाम पे नहीं है, अगर डिस्प्यूट है तो वो भी लिखो। तो कौन सी प्रॉपर्टी कंपनी के नाम पे नहीं है, उसकी क्या ग्रॉस वैल्यू है और किसके नाम पे, कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है, क्या ग्रॉस वैल्यू है, किसके नाम पे, क्या वो प्रमोटर डायरेक्टर उसके रिलेटिव के नाम पे कि डायरेक्टर ने उसके नाम पे ले रखी है और कंपनी की बुक्स में शो कर रखी है, और कितनी रेंज मतलब कितने पीरियड से वो डायरेक्टर के हाथ में, कितने डायरेक्टर को डायरेक्टर के हाथ में, इस प्रॉपर्टी कौन सी है, कितने अमाउंट की है, किसके नाम पे है, क्या प्रमोटर डायरेक्टर वगैरह के नाम पे है क्या, और कब से उसने हेल्ड कर रखी है, और क्यों वो कंपनी के नाम पे नहीं डिस्प्यूट है तो वो भी बताओ। तो ठीक है ना सर, रिकॉर्ड के अंदर जो भी असेट दिखा रहे हैं उसका फिजिकल वेरिफिकेशन कराओ, उसकी टाइटल डीड इमूवेबल प्रॉपर्टी मेरे नाम पे। अब दो पॉइंट अलग से कहेंगे, रिवैल्यूएशन और बेनामी प्रॉपर्टी। एक तो बेनामी पढ़ लो कि कोई भी बेनामी एक्ट प्रॉपर्टी, जो भी बेनामी एक्ट लगता है ना कि भाई ये प्रॉपर्टी असली में मेरे नाम पे नहीं है, ये फ्रॉडुलेंट प्रॉपर्टी है, ये फ्रॉडुलेंट प्रॉपर्टी किसी ने बेनामी एक्ट का मेरे पे केस कर रखा है इस प्रॉपर्टी को लेकर कि ये मेरे नाम पे नहीं है, ये दूसरे के नाम पे होनी चाहिए, या फिर गवर्नमेंट ने कर रखा है कि ये बेनामी प्रॉपर्टी है। कोई भी कोई भी प्रोसीडिंग चल रही है क्या, इनिशिएशन प्रोसीडिंग चल रही है क्या उस प्रॉपर्टी को लेके, कोई भी ऐसी बेनामी एक्ट के अंदर, बेनामी एक्ट के अंदर कोई भी इनिशिएशन पेंडिंग है क्या अभी तक इनिशिएटेड, या तो इनिशिएट कर दी कोई मैंने प्रोसीडिंग सामने वाले या मैंने, या फिर कोई भी पेंडिंग है क्या कंपनी को कि कंपनी ने कोई भी बेनामी प्रॉपर्टी हेल्ड कर रखी है कंपनी ने, अगर ऐसा है तो क्या वो अप्रोप्रिएटली डिस्क्लोज कर रखा है क्या एफएस में, अगर ऐसा है तो अप्रोप्रिएट डिस्क्लोज कर रखा है क्या एफएस के अंदर। तो बेनामी प्रॉपर्टी।
और एक रिवैल्यूएशन, और एक रिवैल्यूएशन, क्या कंपनी ने कोई भी पीपीई को रिवैल्यू करा है क्या ड्यूरिंग द ईयर? क्या कंपनी ने कोई भी पीपीई को रिवैल्यू करा है क्या during the year, including ROU asset, right of use asset जो इंड एएस 116 के हिसाब से बनता है। क्या कंपनी ने पीपीई, कोई भी पीपीई को रिवैल्यू करा है क्या ड्यूरिंग द ईयर? अगर रिवैल्यूएशन कराए, क्या रिवैल्यूएशन कराए क्या? अगर कोई भी रिवैल्यूएशन कराए तो क्या वो रजिस्टर्ड वैल्यूअर नहीं कराया ना? हर किसी वैल्यूअर ने नहीं करता, जो रजिस्टर्ड असली अच्छा वाला वैल्यूअर होता है उसी ने कराया, जो कंपनी का रजिस्टर्ड वैल्यूअर उसी ने करा हुआ है। और अगर अमाउंट ऑफ चेंज दस या दस परसेंट या दस परसेंट से ज्यादा है, तो दस या दस परसेंट से ज्यादा है तो मुझे अमाउंट भी डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि कितना अमाउंट का रिवैल्यूएशन हुआ है। मतलब अमाउंट ऑफ चेंज दस या दस परसेंट से ज्यादा है in aggregate of net carrying value. Net carrying value मतलब कि जो भी अभी बुक की वैल्यू आ रही थी, नेट मतलब होता है ना कि gross value minus accumulated depreciation, तो वो नेट हो गया, तो ग्रॉस माइनस अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। तो जब जो भी अब फाइनल रिवैल्यू करा, मैंने जो भी रिवैल्यू करा, तो क्या वो दस परसेंट से ज्यादा है क्या of each class of PP, each class of PP, class of PP बोला, यहाँ पे टोटल पीपी नहीं बोला, हर एक क्लास, मतलब एक बिल्डिंग हो गया, एक लैंड हो गया, तो कौन सा क्लास में अगर बिल्डिंग का रिवैल्यूएशन करा है तो बिल्डिंग ए बी सी तीन तरह की हो सकती है। तो अगर मैंने ए का रिवैल्यूएशन करा है तो बिल्डिंग का क्लास हो गया, पूरा बिल्डिंग का क्लास हो गया। ए बी सी को मुझे तीनों को मिला के देखना है कि तीनों की नेट वैल्यू आ रही है, तीनों की टोटल में नॉट वैल्यू आ रही है। तो ए का रिवैल्यूएशन करा है मैंने तो तीनों की नेट वैल्यू आ रही थी पचास लाख, तीनों की नेट वैल्यू आ रही थी पचास लाख, और रिवैल्यूएशन होने के बाद उसका तीनों की मिला के वैल्यू क्या आ रही थी पचास लाख, उसमें से ए की वैल्यू थी दस लाख, ए की वैल्यू थी दस लाख, अब ए की वैल्यू हो गई तीस लाख, तीस लाख हो गई, तो ए की वैल्यू कितनी होगी तीस लाख, तो तीनों को मिला के क्या हो गई अब पचास लाख से अब कितना हो गया, पहले पचास लाख आ रहा था, अब तीस लाख हो गई, मतलब बीस लाख का वैल्यू बढ़ गया, तो अब ये सत्तर लाख हो गया अमाउंट, इसका सत्तर लाख हो गया। तो मुझे टोटल में देखना उस क्लास का, मतलब बिल्डिंग की क्लास का, तो सत्तर लाख माइनस पचास लाख, बीस लाख, बीस लाख डिवाइड बाय पचास लाख मुझे करके देखना है क्या वो दस परसेंट से ज्यादा आ रहा है क्या। तो मुझे हर क्लास का देखना है, टोटल पीपी का परसेंट नहीं देखना, हर एक क्लास का, बिल्डिंग एक क्लास हो गया, लैंड एक क्लास हो गया, मशीनरी एक क्लास हो गया, तो उस क्लास का, उस टोटल क्लास का, तो अगर वो दस परसेंट से ज्यादा अगर रिवैल्यूएशन हुआ है तो मुझे देखना है, उसका अमाउंट भी डिस्क्लोज करना है, क्या वो रजिस्टर्ड, क्या रिवैल्यूएशन हुआ है, क्या हुआ है, तो रजिस्टर्ड वैल्यू ने करा है, और दस परसेंट से ज्यादा अगर वो हुआ है रिवैल्यूएशन तो मुझे उसका अमाउंट भी डिस्क्लोज करना है, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशन बंद कर रहे हैं वो, तो मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशन की जितनी फिक्स असेट है वो भी बेच रहे हैं, पर ना वो ट्रेडिंग ऑपरेशन तो अभी भी कंपनी करेगी, ट्रेडिंग तो करेगी करेगी। तो वो बोल रहा है कि यार मैं फिजिकल वेरिफिकेशन क्यों करूं, अब तो मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशन बंद ही कर रहा हूं। और एक डिस्क्रिपेंसी भी मिली एक लाख की, एक लाख की एसेट की कोई डिस्क्रिपेंसी मिली जो राइट ऑफ कर दी, डिस्क्लोज कर दी, ठीक है। तो अपन यही तो चाहते हैं फिजिकल वेरिफिकेशन रीजनेबल टाइम पे हो, कोई भी डिस्क्रिपेंसी अगर मिले तो बुक्स पे प्रॉपरली डील कर लो, तो ठीक है हम बता देंगे इतनी डिस्क्रिपेंसी मिली और प्रॉपरली डील कर लिया बुक्स ऑफ अकाउंट्स में। और गोइंग कंसर्न भी चेक करना पड़ेगा क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशन कंपनी बंद कर रही है। तो एक तो ये ऊपर वाला जो अपन ने पढ़ा था ना, पीपी को रीजनेबल टाइम पे वेरिफिकेशन करना है, ये वाला पॉइंट लिखना है, मैंने यहाँ पे बताया तुमको कि ये वाला पॉइंट तुमको यहाँ पे लिखना है। फिर एक पाँच सौ सत्तर का गोइंग कंसर्न देखना पड़ेगा क्योंकि अपन मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशन क्लोज कर रहे हैं, फिर अपन को ये डिस्क्लोजर देना पड़ेगा कि एंटिटी गोइंग कंसर्न रहेगी, ये फिक्स असेट बेच रहा है पर ट्रेडिंग ऑपरेशन अभी भी चलेगा, तो फिजिकल वेरिफिकेशन तो करना पड़ेगा।
कंपनी के नाम पे, डायरेक्टर के नाम पे बिल्डिंग दे रखी है, डायरेक्टर के नाम पे बिल्डिंग दे रखी है, या फिर कोई बिल्डिंग है जो अपन ने अभी एसबीआई के नाम पे दे रखी है क्योंकि लोन ले रखा है एसबीआई से, तो इस केस के अंदर क्या रिपोर्टिंग होगी भाई? कुछ ही नहीं, अगर कंपनी के नाम पे नहीं है टाइटल डीड तो ये टाइटल डीड वाली रिपोर्टिंग कर दो वहाँ पे, ये टाइटल डीड वाला पॉइंट पूरा का पूरा यहाँ पे डाल दो। तो अब यहाँ पे टाइटल डीड की डेफिनेशन भी एक साथ दे दी। टाइटल डीड क्या होता है? Sale deed, transfer deed, conveyance, मतलब कोई भी ऐसी डीड जो अपनी ओनरशिप शो करे, सेल करी किसी ने मेरे को ट्रांसफर करी, कन्वेंस करी, या फिर लीज हेल्ड के टाइम में लीज पे ले रखी है तो एग्रीमेंट कोई भी अगर नहीं है तो description, gross value, held name, किसके नाम पे है, डायरेक्टर वगैरह के नाम पे क्या, किस पीरियड से और क्यों नहीं है, ठीक है। तो फर्स्ट वाला अपन पढ़ा था क्लोज पीपी का, सेकंड पढ़े अपन इन्वेंट्री का। इन्वेंट्री को अपन लिंक कर देंगे एस टू और इंडेस टू, वहां पे भी मैंने दे रखा, दे रखा है, वहां पे भी अगर आपको आंसर में कभी डालना हो ना तो उसको लिंक कर देना एस टेन और इंडेस सिक्सटीन से, कभी भी आंसर के अंदर डाल देना, ऐसे का भरोसा नहीं है, डाल देंगे ऐसे। तो अब इन्वेंट्री के अंदर भी दो पॉइंट पढ़ने, वहां पे तो बहुत सारे पॉइंट थे, यहाँ पे केवल दो ही पॉइंट है कि इन्वेंट्री का रीजनेबल इंटरवल पे फिजिकल वेरिफिकेशन होना चाहिए और कोई भी डिस्क्रिपेंसी आए तो उसको प्रॉपर्ली बुक्स ऑफ अकाउंट्स में डील करना है। रीजनेबल इंटरवल पे आप वहां पे भी था रीजनेबल इंटरवल पे डील करना है, बस कोई भी डिस्क्रिपेंसी आए तो उसको रीजनेबल अकाउंट उसको बुक्स ऑफ अकाउंट में डील करना है। तो वहां पे एक पॉइंट था कि रिवैल्यूएशन, रिवैल्यूएशन का अमाउंट अगर दस या दस परसेंट से ज्यादा है तो अमाउंट दिखाना है। यहाँ पे दे रखा है कि कोई भी डिस्क्रिपेंसी दस या दस परसेंट से ज्यादा आई है क्या, each class of inventory, each class of inventory, अगर ऐसा हुआ तो क्या प्रॉपर्ली डील हुआ है क्या। वहां पे पीपीई के केस में ऐसा नहीं था कि डिस्क्रिपेंसी अगर दस, दस परसेंट या दस परसेंट ज्यादा आएगी तो ही डील करना है, वहां पे तो एक रुपए की डिस्क्रिपेंसी भी आ गई ना तो भी आपको डील, वैसे इमटेरियल हो गया पर फिर भी कि अगर वहां पे थोड़ी सी भी डिस्क्रिपेंसी आ गई तो भी आपको डील करना है बुक्स ऑफ अकाउंट्स में प्रॉपर्ली। पर इस इन्वेंट्री के केस के अंदर वो डाला हुआ है कि अगर डिस्क्रिपेंसी दस या दस परसेंट ज्यादा है तो आपको चेक करना है कि उसको प्रॉपर्ली बुक्स ऑफ अकाउंट्स में डील करा नहीं करा। वहां पे दस परसेंट पॉइंट था वो रिवैल्यूएशन के लिए था, यहाँ पे डिस्क्रिपेंसी के लिए। तो ईच क्लास और वो सेम वो का वही पॉइंट हो गया। क्लास में जैसे डब्ल्यू I P हो सकता है, रॉ मटेरियल हो सकता है, फिनिश गुड्स हो सकता है, ये पांच लाख का था, ये पांच लाख का था, ये पांच लाख का था, टोटल बन रहा था पंद्रह लाख, टोटल बन रहा था पंद्रह लाख। अब रिवैल्यूएशन करा, अब समझ लो तुमने फिक्स गुड्स का रिवैल्यूएशन हो गया, ये तो पांच का पांच रहा, ये पांच का पांच रहा, ये पांच से हो गया, समझ लो पांच से पच्चीस हो गया, तो टोटल कितना हो गया, टोटल कितना हो गया फिक्स गुड्स वाला। तो अपन को केवल फिक्स गुड्स फिक्स गुड्स देखना है, फिक्स गुड्स यहाँ पे हो गया पच्चीस हो गया, तो अपन को इसकी टोटल यहाँ पे देख ली। अब अपन को क्या देखना, each class, each class, class कौन सी, फिक्स गुड्स में देख रहा हूँ, सॉरी अब फिक्स गुड्स का एग्जांपल लेता हूँ, सॉरी मैंने गलत लिया एग्जांपल। फिक्स गुड्स के अंदर ये क्लास एक फिक्स गुड्स एक अलग क्लास हो गया। फिक्स गुड्स में ए रॉ मटेरियल है, B, B fix goods, A भी फिक्स गुड्स है, बी भी फिक्स गुड्स है, सी भी फिक्स गुड्स है, पांच पांच पांच, तो ये पहले पंद्रह बन रहा था, ठीक है ना। अब ये यहाँ पे पांच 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 हटा के अभी हो गया पांच पांच पच्चीस, या फिर तुम कर दो इसको पांच पांच दस बीस कर दो, ये तीस हो गया। तो पहले पंद्रह था अब तीस हो गया, तो ये एक क्लास का टोटल देखो पंद्रह से तीस हो गया, मतलब सीधी बात है पचास परसेंट बढ़ गया, दस परसेंट की बात नहीं करो आप, पचास परसेंट बढ़ गया यहाँ पे, तो, तो आपको रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, मतलब डिस्क्रिपेंसी होगी उसको प्रॉपर्ली बुक्स में डील करना पड़ेगा।
वर्किंग कैपिटल एक्सेस लोन मतलब कोई भी अगर आपने लोन लिया है working capital loan, working capital loan मतलब शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म जो लोन मिलता है ना वो शॉर्ट टर्म लोन मिलता है आपको स्टॉक के भरोसे और डेटर के भरोसे कि हमारे पास सफिशिएंट स्टॉक है, सफिशिएंट डेटर है, कभी हम आपका पैसा नहीं चुका पाए तो आप हमारा स्टॉक ले जाना। तो जनरली ना जब भी वर्किंग कैपिटल लोन लेता है ना आईसीआई बैंक कभी भी आपको वर्किंग कैपिटल लोन देता है ना कि शॉर्ट टर्म लोन, सीसी सुना होगा, कैश क्रेडिट ओवरड्राफ्ट लिमिट वगैरह, तो वो देता है आपके स्टॉक के भरोसे। तो अब आपने स्टॉक दिया तो वो तो एक साल के लिए लोन ले रहे हो आप, एक साल के लिए। तो आपने जब लोन लिया था ना मार्च में, तो मार्च में आपका स्टॉक था दस करोड़ का, पर अब अगले महीने आपका स्टॉक क्या होगा अप्रैल के अंदर पांच करोड़ का, फिर अगले महीने मई के अंदर आपका स्टॉक हो गया पता चला एक करोड़ का, एक करोड़ का स्टॉक हो गया। अब आपको पहले तो ले, लोन लेते वक्त तो दस करोड़ था, अभी एक करोड़ हो गया। तो हर महीने ना, हर महीने जो ऑडिटी है मतलब जो क्लाइंट है उसको बैंक को स्टेटमेंट सबमिट करना पड़ता है कि हमारा अभी स्टॉक ये, हमारा भी स्टॉक ये, हमारा स्टॉक ये। ऑडिटर को ये चेक करना है कि जो वो हर महीने बैंक को स्टेटमेंट सबमिट कर रहा है स्टॉक का, क्या जो भी स्टेटमेंट वो मतलब कुल मिला के बैंक को दे रहा है, बैंक को जो भी स्टेटमेंट, बैंक को जो भी स्टेटमेंट दे रहा है, क्या वो जो स्टेटमेंट दे रहा है वो बुक्स ऑफ अकाउंट से मैच कर रहा है नहीं कर रहा। कि बैंक को लिख के दिया कि पांच करोड़ की इन्वेंट्री का स्टॉक दिया इस महीने, तो क्या असली में बैंक को जो पांच करोड़ की इन्वेंट्री बोली है उन्होंने, क्या वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में भी पांच करोड़ है क्या, क्या वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में भी पांच करोड़ ही दिख रही है क्या। तो वर्किंग कैपिटल लोन अपन को चेक करना है कि अगर वर्किंग कैपिटल, अब ये कब चेक करना है ऑडिटर को, जब कभी भी वर्किंग कैपिटल पांच करोड़ के ऊपर ली हुई है तभी ये चीज चेक करनी है कि during the any point of time, कभी भी एक किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर sanction working capital, any point of time बोल रहा हूं मैं, ईयर एंड पे नहीं, कभी भी साल के अंदर कभी भी अगर आपकी पांच करोड़ के ऊपर अगर आपने बैंक से लोन ले रखा है वर्किंग कैपिटल लोन मतलब शॉर्ट टर्म वाला, तो अगर ऐसा ले रखा है तो जो भी आप क्वार्टरली रिटर्न या जो भी आप बैंक को फाइल कर रहे हो वो स्टेटमेंट देखना पड़ेगा ऑडिटर को कि क्या वो बुक्स ऑफ अकाउंट से मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये दो पॉइंट हो गया, फिजिकल वेरिफिकेशन और वर्किंग कैपिटल में अगर पांच करोड़ से ऊपर लोन दे रखा है तो। राइट ऑफ यूज असेट को रिवैल्यू करा आपने चार करोड़ से साढ़े चार पॉइंट पैंतालीस करोड़ का, तो आप देख लो दस परसेंट से ऊपर अगर रिवैल्यूएशन हुआ है तो रिवैल्यूएशन वाला पॉइंट लिख दो यहाँ पे कि अमाउंट भी बताना पड़ेगा। कैश क्रेडिट लिमिट साढ़े पाँच करोड़ की, मतलब कैश क्रेडिट लिमिट मतलब वर्किंग कैपिटल लोन जो भी शॉर्ट टर्म लोन होते हैं, cash credit limit CC limit साढ़े पाँच करोड़ की है। तो वो बाद में ना अब अपन को देखना पड़ेगा जो भी क्वार्टरली रिटर्न आप बुक्स दे रहे हो, मतलब इन्वेंट्री आप बैंक को शो कर रहे हो हर महीने, तो वो बुक्स ऑफ अकाउंट से मैच हो रही है नहीं रही, वो वाला क्लोज यहाँ पे लिख देना। हाँ, तो अपन ने फिक्स असेट के लिए पढ़ा था रीजनेबल इंटरवल पे वेरिफिकेशन करना। रीजनेबल इंटरवल मतलब तीन साल के अंदर सारी असेट कवर कर जानी है। पर इसके अंदर जो इन्वेंट्री के अंदर जो है, इन्वेंट्री के अंदर भी तो अपन यही पढ़ा कि रीजनेबल इंटरवल पे आपको फिक्स असेट का इन्वेंट्री का वेरिफिकेशन करना है हर एक मैनेजमेंट को। तो वो जो मैनेजमेंट को यहाँ पे रीजनेबल इंटरवल है, यहाँ पे वन ईयर है, यहाँ पे थ्री ईयर नहीं है, हर एक साल के अंदर सारी की सारी इन्वेंट्री का फिजिकल वेरिफिकेशन हो ही जाना चाहिए। वहां पे तीन साल था, यहाँ पे एक साल है। ये बोल रहा है कि मैंने अभी केवल फोर्टी परसेंट इन्वेंट्री का वेरिफिकेशन कर लिया, बैलेंस सिक्सटी परसेंट का मैं नेक्स्ट ईयर कर लूंगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। वैसे तो ये बोलता है कि रीजनेबल इंटरवल करना चाहिए, वैसे बोलता है रीजनेबल इंटरवल पे, तो ना रीजनेबल इंटरवल का मतलब, पर जनरली मटेरियल आइटम जितने भी है उसका सारे एटलीस्ट वन से ईयर आपको कर ही लेना पड़ेगा आपको, ठीक है ना।
आपने वर्किंग कैपिटल लोन ले रखा है दस करोड़ का, तो मतलब पाँच, साढ़े पाँच, पाँच करोड़ के ऊपर है, तो अब आप बैंक को डाटा दे रहे हो ये वाला, बैंक को ये डाटा दे रहे हो ये वाला, पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से आपका डाटा है ये वाला, मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट्स और आपके बैंक के जो डाटा दे रहे हो उसमें डिस्क्रिपेंसी है, तो आपको रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी। क्या क्वार्टरली रिटर्न एग्री कर रहे हैं क्या आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स से, अगर नहीं तो उसका रिकंसिलेशन बना के बैंक को दो, तो आपको बताना पड़ेगा पाँच करोड़ के ऊपर है, क्वार्टरली रिटर्न बुक से मैच नहीं कर रहे, ये वेरिएशन है हर एक के अंदर, तो वेरिएशन मुझे बताने पड़ेंगे कि वेरिएशन ये ये वेरिएशन आ रहे हैं कि यहाँ पे स्टॉक बुक्स के अंदर ज़्यादा है, यहाँ पे बैंक को ज़्यादा दिखाया है, या फलाना डिगरा जो भी आ रहा है। तो अपन ने फर्स्ट पहले पढ़ा फिक्स एसेट का, सेकंड अपन ने पढ़ा बोरोइंग, सेकंड पढ़ा अपन ने पीपी, सॉरी सेकंड पढ़ा अपन ने पढ़ा इन्वेंट्री का। फिर अब अपन थर्ड पॉइंट पढ़ेंगे, अपन यहाँ पे थर्ड वाला क्लोज पढ़ेंगे, पढ़ेंगे इन्वेस्टमेंट गारंटी सिक्योरिटी लोन जो अपन ने गिवन दिए दिए, तो इसको लिंक कर देना शेड्यूल थ्री पे। शेड्यूल थ्री के अंदर मतलब लिंक इसलिए करा रहा हूँ कि शेड्यूल थ्री बोलता है कि कभी भी रिलेटेड पार्टी वगैरह को लोन दिया है तो आपको डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। ऐसे फाइव फिफ्टी भी बोलता है रिलेटेड पार्टी के रिलेटेड जो भी ट्रांजेक्शन है वो आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा, तो इससे आप लिंक कर सकते हो। तो अब investment guarantee security loan and advance आपने किसी पे भी दिया है, किसी में इन्वेस्टमेंट करा है, किसी को लोन एडवांस दिया है, किसी के लिए गारंटी सिक्योरिटी आपने रखी है अपनी, तो वो चीज़ें आपको यहाँ पे डिस्क्लोज करनी पड़ेगी। वेदर ड्यूरिंग द ईयर, पूरे साल में कभी भी ड्यूरिंग द ईयर क्या आपने कभी भी investment guarantee security loan and advance किसी को दिया है क्या, चाहे वो सिक्योर लोन हो अनसिक्योर लोन हो, किसी को भी आपने दिया है क्या, कंपनी फर्म एलएलपी पार्टनरशिप या किसी भी पार्टी को आपने दिया है क्या, तो ये रिपोर्टिंग लग जाएगी। किसी भी कंपनी में आपने इन्वेस्ट करा है, किसी में भी आपको किसी को आपने लोन वगैरह दिया है, किसी के लिए गारंटी सिक्योरिटी दी है, अगर आपने करा है ये, तो आप पे क्लोज थ्री की रिपोर्टिंग लग जाएगी सर जी, आप क्लोज थ्री की रिपोर्टिंग लग जानी है आप पे यहाँ पे। तो अब अपन को क्या देखना है, अपन को यहाँ पे एक तो ये देखना है कि जो लोन गारंटी आपने दी है, जो भी आपने लोन गारंटी दी है वो किसको दी है, आपने अपने ग्रुप कंपनी वाले बंदे को दी है, मतलब लोन एडवांस वगैरह ग्रुप कंपनी वगैरह में करा है या नॉन ग्रुप कंपनी में करा है, मतलब एक तो ग्रुप कंपनी होनी है एसोसिएट सब्सिडी जो वगैरह वो, या फिर नॉन ग्रुप कंपनी में करा है, एक तो वो पॉइंट देखना पड़ेगा। जो भी आपने लोन गारंटी एडवांस वगैरह दिया है वो क्या आपने सब्सिडी जॉइंट वेंचर वगैरह को दिया है या फिर other than subsidy joint venture को दिया है, तो ग्रुप कंपनी को दिया है, नॉन ग्रुप कंपनी को दिया है, वो आपको देखना पड़ेगा। जो भी दिया है उसका ईयर एंड पे कितना, मतलब ड्यूरिंग द ईयर आपने कितना अमाउंट उसको इन्वेस्ट या फिर लोन वगैरह दिया है और ईयर एंड पे अभी भी कितना आउटस्टैंडिंग है। पांच लाख का हमने ड्यूरिंग द ईयर दिया और ईयर एंड पे अभी भी पांच लाख है, दस लाख है, पंद्रह लाख, मतलब पहले का भी दिया हुआ हो सकता है या फिर बीच में उसने रीपे करा हो, तो वो उसको बताना पड़ेगा। तो ड्यूरिंग द ईयर आपने कितना दिया है और कितना आउटस्टैंडिंग एंड में बचा है, तो ये अपन को एक तो ग्रुप कंपनी के लिए देखना है कि ग्रुप कंपनी को कितना सब्सिडी जॉइंट वेंचर एसोसिएट को दिया है और other than group subsidy associate पे अपन ने कितना इन्वेस्टमेंट लोन वगैरह दिया है, तो दोनों को बाइफरकेट करके अपन को अलग से अमाउंट और बैलेंस आउटस्टैंडिंग बताना पड़ेगा, ठीक है। पर ये रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट नहीं लगेगी जब आपका धंधा ही लोन वगैरह देने का हो, आप खुद आप खुद आपका धंधा ही यही है, एनबीएफसी हो, आप एनबीएफसी हो, आपका काम ही यही है कि हम लोन वगैरह देते हैं लोगों को। अगर आपका प्रिंसिपल बिजनेस ही यही है तो आप पे ये रिक्वायरमेंट नहीं लगेगी, आप पे रिक्वायरमेंट नहीं लगने वाली है। सो, क्या कंपनी ने लोन एडवांस वगैरह किसी भी गारंटी वगैरह किसी भी दी है क्या ग्रुप कंपनी को और नॉन ग्रुप कंपनी को, सब्सिडी एसोसिएट और जेवी।
तो उसका अलग अलग अमाउंट आपको बताना पड़ेगा। टर्म्स प्री जुडिशियल है क्या कंपनी के इंटरेस्ट से, कोई भी आपने इन्वेस्टमेंट गारंटी वगैरह दी है क्या, उसका टर्म्स प्री जुडिशियल है क्या है कंपनी के इंटरेस्ट से, not prejudicial to the company interest. तो प्री जुडिशियल देखना है, मतलब टर्म का प्री जुडिशियल मतलब मार्केट रेट जो है ना, आपने जो लोन दिया है, अगर आप मार्केट रेट देखो ना उसकी, तो मार्केट रेट दस परसेंट है, पर आपने किसी को लोन दे दिया, आपने किसी को लोन दिया ना, वो दो परसेंट में दे दिया, मतलब ये कंपनी के नुकसानदायक घाटे का सौदा हो गया। तो आपको बताना है कि क्या कोई भी टर्म्स ऐसी है जो प्री जुडिशियल नहीं हो कंपनी के लिए। तो इन्वेस्टमेंट गारंटी आपने कोई भी दी है, कोई भी ऐसी टर्म्स एंड कंडीशन है क्या लोन एडवांस वगैरह की जो not prejudicial to company, जो कंपनी के प्री जुडिशियल नहीं है इंटरेस्ट के लिए, तो आपको वो बताना पड़ेगा कि हाँ भाई मैंने इतने सस्ते में दे दिया कुछ तो घपला है लोन का। लोन गिवन शेड्यूल, जो भी आपने लोन दिया है, जो भी आपने लोन दिया उसका कोई टर्म्स ऑफ रीपेमेंट शेड्यूल होना चाहिए कि वो टाइमली कब रीपे करेगा, प्रिंसिपल इंटरेस्ट वगैरह पूरा पूरा शेड्यूल होना चाहिए, पूरा का पूरा शेड्यूल होना चाहिए, शेड्यूल ऑफ रीपेमेंट होना चाहिए इंटरेस्ट वगैरह का, और वो रिसिप्ट रेगुलरली अपन को आनी भी चाहिए, पैसा अपन को रेगुलरली आना भी चाहिए। अगर वो पैसा नहीं आ रहा मोर देन नाइन्टी डेज, मतलब ड्यू डेट आ गई, ड्यू डेट के नाइन्टी डेज तक अपन रुक गए, पर ड्यू डेट के नाइन्टी डेज के रुकने के बाद भी अगर पैसा नहीं आ रहा तो आपने कोई अप्रोप्रिएट स्टेप लिया है पैसा रिकवर करने के लिए। अप्रोप्रिएट स्टेप मतलब उसमें केस वेस करा है, धमकाया है, कुछ अप्रोप्रिएट स्टेप आपने लिया है पैसा। अगर नाइन ड्यू डेट आने के बाद भी, मतलब ओवर ड्यू हो गया नाइन्टी डेज तक, तो आपने रीजनेबल स्टेप लिए रिकवरी करने के लिए, तो ठीक है, लोन दिया उसका शेड्यूल होना चाहिए। शेड्यूल मतलब कोई भी आपने समझो आपने दे दिया डिमांड लोन, डिमांड लोन दे दिया कि कोई शेड्यूल नहीं है, जब मैं अभी तेरी मर्जी हो तो मत दे, पर जैसे ही मैं मांगूंगा उस वक्त दे देना, मतलब कोई शेड्यूल फिक्स नहीं है, जब मैं मांगूंगा तब मुझे दे देना। तो यहाँ पे रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी कि कंपनी ने डिमांड लोन दिया, एक डिमांड लोन की रिपोर्टिंग यहाँ पे भी होगी प्लस एक यहाँ पे भी होगी, दो जगह होती है डिमांड लोन की reporting. New loan to repay old loan, मतलब अपन ने किसी को लोन दिया था पहले एक करोड़ का, अपन ने किसी को लोन दिया था पहले एक करोड़ का, तो वो एक करोड़ का चुका नहीं पाया, तो अपन ने क्या करा कि यार चल एक काम कर, तेरा धंधा बंद होने की कगार पे, तू मेरे से दो करोड़ का लोन और ले ले, दो करोड़ का लोन और ले ले, तू मेरे से दो करोड़ का और लोन और ले ले, तो तू मेरे को बाद में तीन करोड़ का एक साथ चुका देना, पहले तू धंधा तेरा रिकवर कर ले, उसके बाद तू मेरे को तीन करोड़ एक साथ चुका देना। तो वो पहले एक एग्जिस्टिंग लोन फेल हो गया था रिकवर करने देने के लिए, अपन ने उसको एक्स्ट्रा लोन और दे दिया पुराने लोन को रीपे करने के लिए, पुराने लोन को, या तो अपन ने दो करोड़ दिया उसमें से एक करोड़ उसने अपन को वापस ऐसे चुका दिया, तो अपन ने वापस रीफाइनेंसिंग कर दिए, री ऐसा कोई भी रीफाइनेंसिंग कर दिए, फ्रेश लोन दिया है, या फिर रिन्यू एक्सटेंड कर दिया कि एक करोड़ पहले अभी तुझे अभी मिलना था, अभी मुझे देना था, एक काम कर तू मुझे एक करोड़ अभी मत दे, तो एक काम कर तू पाँच साल बाद दे देना, तू थोड़े दिन और अपने पास रख के धंधा चला। ऐसा कुछ भी मैंने काम करा है क्या, मैंने जो लोन दिया था, तो कोई भी लोन जिसकी ड्यू डेट आ गई है पर मैंने उसको रिन्यू कर दिया, एक्सटेंड कर दिया, फ्रेश लोन दे दिया पुराने लोन को सेटल करने के लिए फ्रेश लोन दे दिया, अगर ऐसा है तो उसका अमाउंट कितना है, उस वाले अमाउंट का जो रिन्यू करा मैंने या फिर एक्सटेंड करा उसका अमाउंट कितना है, प्लस वो परसेंट कितना है उस अमाउंट में, मतलब कि जो मैंने रिन्यू करा लोन या फिर जो ओवर ड्यू वो एक्स्ट्रा वापस दे दिया, तो रिन्यूड लोन मान के चलो एक तरह से कि मैंने रिन्यू करा वो लोन, उसका डिवाइड बाय टोटल लोन में करूँ, total loan during the year, तो उसका कितना परसेंट बन रहा है, total loan during the year से उसका कितना परसेंट बन रहा है। तो percent of aggregate of total loan जो मैंने ड्यूरिंग द ईयर दिया है उसमें से ये रिन्यूड वाला लोन मैंने कितना है, उसमें से रिन्यूड वाला लोन कितना है, renewed loan divide by total loan, तो उसका परसेंट कितना है, तो कितना अमाउंट है और कितना परसेंट है वो मुझे देखना पड़ेगा। लोन रीपेबल ऑफ डिमांड में मुझे सेम चीज देखनी है। कोई भी मतलब किसी के टर्म्स एंड कंडीशन मैंने बताया नहीं कि तू मुझे पैसा वापस कब देगा, मैंने बोला जब मैं मांगूँगा तब दे देना, जब मांग मांगूँगा तब दे देना। तो कोई भी ऐसा रीपेबल ऑन डिमांड वाला लोन मैंने दिया है या फिर जिसकी टर्म्स एंड कंडीशन मैंने स्पेसिफाई नहीं करी, अगर ऐसा है तो उसका कितना अमाउंट है, कितना परसेंट है, जैसे अपन ऊपर परसेंट निकाला था वैसे कितना अमाउंट है, कितना परसेंट है, और क्या वो लोन अपन ने किसी प्रमोटर रिलेटेड पार्टी को दिया है क्या, क्या वो लोन अपन ने किसी प्रमोटर रिलेटेड पार्टी को दिया है क्या। तो भाई इसके अंदर अपन को क्या चीज चेक करनी है, इसके अंदर अपन को देखना है मतलब थर्ड वाले क्लोज के अंदर जो भी अपन ने लोन दिया है वो अपन ने एक तो प्रिंसिपल बिजनेस नहीं होना चाहिए। फर्स्ट वाले क्लोज के लिए अगर प्रिंसिपल बिजनेस है तो अपन को वो नहीं रिपोर्टिंग करनी है फर्स्ट वाले क्लोज के अंदर। तो बाकी अपन ने ग्रुप कंपनी को कितना दिया, नॉन ग्रुप कंपनी को कितना दिया है, टर्म्स कोई भी प्रीजुडिशियल है कंपनी के इंटरेस्ट के लिए। और बाकी इसे सारे पॉइंट ऐसे रटने नहीं मारने, अब कोई भी स्पेसिफिक क्वेश्चन आएगा वो किसी एक या दो पॉइंट के रिलेटेड आएगा, ऐसे सारे के सारे पॉइंट नहीं लिखने का, डरो मत। लोन गिवन आपने जो दिया उसकी कोई टर्म्स प्रीजुडिशियल है क्या, अगर आपने लोन जो भी दिया उसका शेड्यूल बना रखा है प्रॉपर, अगर 90 डेज से ज़्यादा ओवरड्यू हो गया तो आपने अप्रोप्रिएट स्टेप लिए। कोई भी न्यू लोन दिया है क्या पुराने लोगों को चुकाने के लिए, कोई भी डिमांड लोन आपने दिया है क्या, लोन ऑन डिमांड, कोई भी लोन आपने दिया रिलेटेड पार्टी को तो क्या डिप होने वाली है, और डिपॉजिट का एक अलग क्लोज लगता है वो बाद में लगेगा। रिलेटेड पार्टी को आपने लोन दिया है, अगर लिया होता तो उसकी रिपोर्टिंग एक अलग होती है। आपने डायरेक्टर को लोन दिया है सस्ते दामों में, प्लस एग्रीमेंट भी नहीं है कोई आपको रीपे करने का, तो एक तो pre judicial to companies interest नहीं है ये, मतलब कंपनी का इंटरेस्ट नुकसानदायक है। एक तो प्री जुडिशियल वाला पॉइंट जो अपन ने पढ़ा था वो वाला लग जाएगा, ठीक है ना। तो एक तो और ऊपर से वो जो फर्स्ट वाला क्लोज पढ़ा था कि अपन कभी भी किसी को लोन दिया है तो रिलेटेड पार्टी को कितना दिया है, मतलब ग्रुप कंपनी को नॉन ग्रुप को कितना दिया है, वो वाला भी लग जाएगा, ए वाला क्लोज भी लग जाएगा अपन पे। कोई एग्रीमेंट नहीं है टर्म्स ऑफ रीपेमेंट का, मतलब रीपेमेंट का एक शेड्यूल होना चाहिए, वो भी नहीं है, वो पॉइंट भी लग जाएगा यहाँ पे। तो ये वाला भी, ए वाला भी लग गया, बी वाला भी लग गया, प्लस टर्म एंड कंडीशन प्रीजुडिशियल कंपनी के इंटरेस्ट के, प्लस कोई रीपेबल ऑन डिमांड वाला पॉइंट भी लग गया यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये सारे पॉइंट लग गए, यहाँ पे अपन को रिपोर्टिंग करनी है। सब्सिडी ने, सब्सिडी को अपन ने लोन दिया था पर स्क्वायर अप कर दिया उसने, ड्यूरिंग द ईयर ही चुका दिया, तो क्या रिपोर्टिंग करनी है? हाँ भाई करनी है। अगर ड्यूरिंग द ईयर कभी भी लोन दिया है आपने तो रिपोर्टिंग तो करनी है, पर उसको बता दो कि हाँ अब रीपे हो चुका है, तो यहाँ पे बता दो कि हाँ भाई लोन दिया था पर रीपे ड्यूरिंग द ईयर, तो रिपोर्ट के अंदर लिख दो कि हमने दो करोड़ का लोन दिया था पंद्रह परसेंट पे दो सब्सिडी को, पर वो उसने ईयर एंड पे दे दिया, तो ईयर एंड मतलब आप पहले ही दे दिया तो ईयर एंड पे बैलेंस अब उसका नील है, ठीक है।
अब आ गया क्लोज नंबर फोर की कंप्लायंस करना है सेक्शन 185 186। भगवान जाने तुमने सेक्शन 185 186 पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, मुझे अभी याद, मतलब तुम्हारा पता नहीं, तुम्हारे कंपनी से हट गया ना कोर्स से, तो मतलब अब तुम्हारे सप्लीमेंट्री मॉड्यूल आ गया, अब तुमने उसको कितना सीरियसली पढ़ा है। तो सेक्शन 185 186 मैं पढ़ा तो नहीं सकता तुमको यहाँ पे, आशा करता हूँ तुमने सप्लीमेंट्री मॉड्यूल में पढ़ लिया होगा। 185 186 भी यही होता है कि कभी भी कंपनी की है तो उसको कुछ सेक्शन की लिमिट्स को फॉलो करना पड़ता है, उसको कुछ लिमिट्स को फॉलो करना पड़ता है। ऊपर भी अपन नहीं पढ़ा, मैं जो ऊपर अपन ने पढ़ा, जब भी कंपनी लोन वगैरह देती है तो ये चीज़ की रिपोर्टिंग करनी है, लोन इन्वेस्टमेंट कहीं पे करती है तो, तो सेक्शन 185 186 डील करता है। कंपनी देखा कभी भी किसी को लोन या इन्वेस्टमेंट करती है तो सेक्शन की कुछ कंडीशन है, वो कंडीशन आपने कंपनी की कंडीशन भी फॉलो करी है नहीं करी है, वो यहाँ पे देखना है। कभी भी आपने लोन इन्वेस्टमेंट गारंटी दी है कहीं पे तो क्या आपने सेक्शन 185 186 आपने फॉलो करा है या नहीं करा, नहीं करा है तो उसकी डिटेल दो, ठीक है ना। पब्लिक डिपॉजिट, ये क्लोज नंबर की टेंशन मतलब मैं याद कराऊंगा नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर। पब्लिक डिपॉजिट, अब पब्लिक डिपॉजिट की बात आ गई। हाँ जी, तो कभी भी आपने पब्लिक डिपॉजिट ली है क्या, कोई भी पब्लिक डिपॉजिट अगर आपने ली है तो कंपनी के कुछ सेक्शन होते हैं, सेक्शन नंबर 73 और 74, बस वो आप कंप्लाई कर लेना। अगर आपने पब्लिक से कभी भी पैसा उठाया तो सेक्शन 73 74 होते हैं पब्लिक, वो पब्लिक डिपॉजिट के, वो आप कंप्लाई कर लेना। प्लस अगर किसी भी ट्रिब्यूनल, आरबीआई वगैरह ने आप पे कोई रिस्ट्रिक्शन या फिर ऑर्डर दिया है तो वो भी कंप्लाई कर लेना। बस अगर आप पब्लिक डिपॉजिट ले रहे हो तो इन सबसे कंप्लाई कर लेना, हमको और कुछ नहीं करना। तो अगर आपने कभी कोई पब्लिक डिपॉजिट ली है तो आरबीआई की गाइडलाइन सेक्शन 73 और 74 ऑफ कंपनी से आपने फॉलो करें। आरबीआई गाइडलाइन 73 से 76 के सारे के सारे जो भी सेक्शन आपने फॉलो करें। अगर कोई भी कॉन्ट्रावेंशन कराए तो ऑडिटर को यहाँ पे बताना पड़ेगा। अगर कोई भी कोर्ट का ऑर्डर था एनसीएलटी वगैरह का, बोर्ड का, आरबीआई का, पब्लिक डिपॉजिट लेने के लिए, तो वो आपने कंप्लाई कराया नहीं कराया। कॉस्ट रिकॉर्ड का फिर एक आ गया 6 नंबर का पॉइंट, 6 नंबर का क्लोज। कॉस्ट रिकॉर्ड बोलता है कि अगर कंपनी, कुछ कंपनीज है जिनको कॉस्ट रिकॉर्ड अलग से मेंटेन करने पड़ते हैं, उनके ऊपर कुछ रिक्वायरमेंट है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी कंपनी हो गई, ऐसी 3-4 कंपनीज है, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने वाली कंपनी है, इनको कुछ कॉस्ट रिकॉर्ड अलग से बनाने होते हैं। कॉस्ट ऑडिट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ऑडिट करानी अलग होती है, कॉस्ट ऑडिट अलग होती है। पहले कॉस्ट रिकॉर्ड बनेंगे उसके बाद ऑडिट होगा। तो चाहे ऑडिट करानी है या नहीं करानी वो अलग चीज हो गया, कॉस्ट ऑडिट को तो भूल जाओ। कॉस्ट रिकॉर्ड बनाना, क्या उस एंटिटी को कॉस्ट रिकॉर्ड बनाना प्रिस्क्राइब था क्या एज पर सेंट्रल गवर्नमेंट? अगर बनाना प्रिस्क्राइब था तो क्या उसने कॉस्ट रिकॉर्ड बनाए है या नहीं बनाए, आपको ये देखना है। क्या कॉस्ट रिकॉर्ड उस एंटिटी को बनाने थे क्या central government under section 148 subsection 1 के हिसाब से उसको क्या कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने थे क्या, और अगर बनाने थे तो क्या उसने वो बनाए हैं क्या, क्या बनाने थे क्या उसको एज पर सेक्शन 148 181, और अगर उसको बनाने थे वो कॉस्ट रिकॉर्ड तो क्या उसने वो कॉस्ट रिकॉर्ड असली में बनाए हैं क्या? तो क्या आप उसको आपको डिटेल में चेक करना है क्या हर एक कॉस्ट रिकॉर्ड को? नहीं भाई, पहली बात तो मैं कॉस्ट ऑडिट नहीं कर रहा हूं, मेरे को कॉस्ट रिकॉर्ड देखना, बस कॉस्ट रिकॉर्ड भी मुझे डिटेल में चेक नहीं करना है, बस जनरल रिव्यू ले लेना है, हाँ भाई इसने बनाए हैं, हाँ भाई इसने बनाए हैं, मुझे डिटेल एग्जामिनेशन नहीं करना है कॉस्ट रिकॉर्ड का भी, ठीक है ना। तो क्या कॉस्ट रिकॉर्ड उसने बनाए हैं क्या एज पर 148, एक्सप्लेन करो ऑडिट प्रोसेसर।
मुझे देखना है कि उसने कॉस्ट अकाउंट बनाए हैं क्या, तो मुझे एक तो रिटर्न रिप्रेजेंटेशन मैनेजमेंट से ले लेना है कि भाई तूने बनाए हैं क्या, एक तो ये काम कर लूंगा, प्लस मुझे जनरल रिव्यू करना है। मैंने क्या बोला, जनरल रिव्यू करना है मुझे, डिटेल के अंदर नहीं देखना है, डिटेल के अंदर नहीं देखना है कि हर एक कॉस्ट रिकॉर्ड को डिटेल में देखना है, जनरल रिव्यू करना है। प्लस मेरे को कॉस्ट ऑडिट से कोई मतलब नहीं है, कॉस्ट ऑडिट मैंडेटरी नहीं थे तो भी मुझे इस क्लोज में तो रिपोर्टिंग करनी है कॉस्ट रिपोर्ट वाले की, तो कॉस्ट रिकॉर्ड वाले की, ठीक है ना। CARO does not require detail examination, detail examination जरूरी नहीं है, बस एक जनरल रिव्यू कर लेना कॉस्ट रिकॉर्ड। अब क्लोज नंबर सेवन आता है स्टैट्यूटरी ड्यूज का, जिसको आपको सेक्शन 250 से करना है, क्योंकि statutory dues laws and regulation में भी आता है। सेक्शन इंडेक्स 37 या फिर 29 मतलब इसका प्रोविजन भी बनाना पड़ सकता है आपको स्टैट्यूटरी ड्यूज का। 143 सबसेक्शन 3 सबसेक्शन जे भी आपका डील करता है लिटिगेशन एंड प्रोविजन से, लिटिगेशन एंड प्रोविजन से सेक्शन 143 कंपनीज एक्ट का जो अपने कोर्स में है भाई सेक्शन 143, वो भी इससे डील करता है, तो वो भी आपको देखना पड़ेगा भाई इससे। मतलब ये लिंकेज मैंने तुमको डाल रखा था कि तुमको एग्जाम टाइम पे सारे के सारी चीजें एक साथ लिख के आ सको, तुम्हारे दिमाग में नहीं आएगा कि कहाँ कहाँ पे इसके पॉइंट। तो ये दो तरह के स्टैट्यूटरी ड्यूज बोलता है, वो स्टैट्यूटरी ड्यूज जो अनडिस्प्यूटेड है और वो ड्यूज जो डिस्प्यूटेड है, तो दोनों को तोड़ा। पहले बोल रहा है कि मतलब हमने डिस्प्यूट नहीं कर रहे, गवर्नमेंट भी पैसा मांग रही है और हम भी जानते हैं कि हाँ भाई हमको देना है, मतलब कोई डिस्प्यूट नहीं है, पर अभी हमारे पास पैसा नहीं है इसलिए दे नहीं पा रहे यार, ये दिक्कत है। अनडिस्प्यूटेड है, हमने वो डिस्प्यूट करा ही नहीं है, तो ऐसा कोई भी अनडिस्प्यूटेड स्टैट्यूटरी ड्यूज जो आपकी ड्यू डेट आने के बाद, ड्यू डेट आ गई थी, ड्यू डेट आने के बाद छह मंथ कंप्लीट हो गए फिर भी आपने पे नहीं करा है, ईयर एंड पे कोई ऐसा ड्यू डेट ड्यू बचा है क्या ईयर एंड पे, तो क्या मुझे क्या रिपोर्टिंग करनी है एज एन ऑडिटर, मुझे देखना है कि क्या कंपनी रेगुलरली डिपॉजिट कर रही थी क्या अनडिस्प्यूटेड स्टैट्यूटरी ड्यूज, या अगर नहीं तो कौन कौन से स्टैट्यूटरी ड्यूज है जो लास्ट ईयर एंड पे, ईयर एंड पे मुझे देखना है कि कौन कौन से, मतलब ये ईयर चल रहा था यहाँ पे इकतीस मार्च 2000 कुछ भी कर लो ना, 2024 कर लो या कुछ भी कर लो, तो इकतीस मार्च 2024 कर ला, इस डेट पे, इस डेट पे कौन कौन से ऐसे स्टैट्यूटरी ड्यूज थे जो छह महीने से ज्यादा ओवरड्यू पड़े, छह महीने, यहाँ पे ड्यू डेट आ गई थी, ड्यू डेट आ गई तो ड्यू डेट से छह महीने से ज्यादा कौन से ओवरड्यू बचे। अगर वो यहाँ पे मतलब माना छह महीने से ज्यादा बीत गए, पर वो अगर यहाँ पे रिपे हो जाते तो मुझे रिपोर्टिंग नहीं करनी, मतलब मुझे वो देखना है कि जब बैलेंस शीट डेट पे ऐसे कौन कौन से ड्यू पड़े जो छह महीने, मतलब ओवरड्यू होने के बाद छह महीने से पड़े हुए, ओवरड्यू हो गए, इसकी ड्यू डेट आ गई फिर भी अपन पे नहीं कर रहे, तो मुझे आउटस्टैंडिंग वो देखने लास्ट डेट पे जो छह मंथ से ज्यादा ड्यू पड़े हुए, period for more than six month from the date they will become payable, मतलब पेबल बन चुके थे उसके बाद भी छह महीने से ज्यादा पड़े हुए, तो मुझे वो बताने की कौन कौन से। अब स्टैट्यूटरी ड्यूज कौन से हो सकते हैं, GST, PF, ESI, income tax, sale tax, advance income tax भी होता है, कोई भी इस तरह से कस्टम ड्यूटी वगैरह वो सारे। अब ये तो अनडिस्प्यूटेड था। अब डिस्प्यूटेड जिससे मेरी लड़ाई चल रही है गवर्नमेंट से कि मैं नहीं दूंगा, ये वाली मेरी लाइबिलिटी बनती नहीं है, तो अगर ऐसा कोई भी स्टैट्यूटरी ड्यूज है जिसके खिलाफ अपन ने कोई एक्शन लिया है, जिसके खिलाफ अपन ने कोई एक्शन लिया है, तो क्या अमाउंट है उस ड्यूज का और उसका क्या फोरम है, किस फोरम में, ट्रिब्यूनल के अंदर, court case, high court, supreme court, किस ट्रिब्यूनल के अंदर आपका वो चल रहा है वो केस, तो अमाउंट कौन सा और किस फोरम के अंदर वो डिस्प्यूटेड का चल रहा है। A mere representation to department is not treated dispute, मतलब किसी ने आपको कोई डिमांड का नोटिस दिया एक करोड़ का, मैंने केवल रिप्रेजेंटेशन दे दिया है कि नहीं यार ये डिमांड तो मेरी बनती नहीं है, इसको नहीं मानेंगे, इसको डिस्प्यूट नहीं मानेंगे। आप तो बस उसे रिक्वेस्ट करो एक तरीके की, नहीं वो तब मानेंगे जब आपने कोई एक पॉजिटिव एविडेंस हो कि आपने उस उस शोकॉज नोटिस का अच्छे से रिप्लाई दिया है, या फिर आपने उसके ऊपर केस कर दिया है कि मतलब केस पे कोर्ट पे लड़ रहे हो, तभी तभी हम डिस्प्यूट मानेंगे, वरना उसको अनडिस्प्यूटेड मानेंगे। डिस्प्यूट मतलब जिसका पॉजिटिव एक्शन, कोई एक पॉजिटिव एविडेंस हो कि मैंने एक्शन लिया है मेरी तरफ से कि मैं डिमांड एक्सेप्ट नहीं करता हूँ। बारह लाख का प्रोविडेंट फंड था, दो लाख अभी तक अथॉरिटी को नहीं दिए हैं, तो एक तो ये रिपोर्टिंग करनी है, प्लस सेक्शन 250 मैंने बोला है तो तुमको लिंक कर देना इसके साथ। जीएसटी डिपार्टमेंट से नोटिस आया, कंपनी ने रिप्लाई नहीं करा है डिपार्टमेंट को, तो उसको डिस्प्यूटेड नहीं मानेंगे, वो नॉन डिस्प्यूटेड है, वो नॉन डिस्प्यूटेड है। तो ए एस थर्टी नाइन या इंड एस थर्टी सेवन के हिसाब से प्रोविजन भी बनाओ, ये नॉट डिस्प्यूटेड, नॉन डिस्प्यूटेड है, टू फिफ्टी सेक्शन ऐसे टू फिफ्टी भी लगाओ, तो वो सब मैंने बोला था। कहीं पे भी आपकी अपील पेंडिंग है तो अपील के हिसाब से आपका वो सेक्शन लग जाएगा। किस स्टेचू में इनकम टैक्स एक्ट के अंदर पेंडिंग है आपकी, आई टेट के अंदर फोरम आई टेट है आपका, किस अमाउंट की पेंडिंग है, इनकम टैक्स पेंडिंग है और इस साल का पेंडिंग है, ये इसका फॉर्मेटिंग हो गया, फॉर्मेट। आठवां नंबर हो गया अनरिकॉर्डेड इनकम, जो एस टू फोर्टी मतलब जो फ्रॉड से डील करता है उससे आपको लगाना पड़ेगा। कोई भी ऐसी अनडिस्क्लोज इनकम थी क्या, मतलब इनकम टैक्स एक्ट के अंदर एक स्कीम निकाली थी ना कि जितनी भी अनडिस्क्लोज इनकम है आप हमको हमको डिस्क्लोज कर दो, हमको डिस्क्लोज कर दो, आपको कोई भी पेनल्टी वगैरह नहीं देनी, आप बस वो इनकम हमको सरेंडर कर दो, वो एक आपको एक स्कीम निकाली थी। तो कोई भी असेसी ने ऐसी कोई भी इनकम डिस्क्लोज करिए क्या, इनकम टैक्स की जो वॉलंटरी स्कीम आई थी आप डिस्क्लोज करके, तो अगर वो करिए किसी ने अपनी इनकम डिस्क्लोज करिए तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में प्रॉपरली उसका ट्रीटमेंट कर दो, क्योंकि वो इनकम अब आपको गवर्नमेंट को सरेंडर करनी पड़ेगी, गवर्नमेंट को देनी पड़ेगी वो इनकम, तो बुक्स ऑफ अकाउंट में उसका प्रॉपरली ट्रीटमेंट हो जाना चाहिए। कोई भी ऐसा ट्रांजेक्शन जो बुक्स के अंदर रिकॉर्ड नहीं कराता वो सरेंडर कर दिया, डिस्क्लोज कर दिया income during the year income tax act के अंदर, तो वो प्रॉपरली रिकॉर्ड कर लिया है क्या, बुक्स अकाउंट में प्रॉपरली रिकॉर्ड कर लिया है क्या। पहले रिकॉर्ड नहीं कर था तो वो अनडिस्क्लोज अनरिकॉर्डेड इनकम थी, वो बुक्स के अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं कर गई थी, अनरिकॉर्डेड इनकम थी, तो अब उसको प्रॉपरली बुक्स के अंदर रिकॉर्ड करके राइट ऑफ वगैरह जो भी करना है इनकम टैक्स वगैरह का वो देख लेना तो ठीक है, क्योंकि ये फ्रॉड केस था तो ऐसे टू फोर्टी लग जाएगा। अपॉइंट करा ऑडिटर, रेजिग्नेशन दे दिया उसने, बाद में पता पड़ा सर्वे के अंदर, अरे भाई हेड्स कि अनरिकॉर्डेड सेल थी पाँच लाख की, कंपनी ने सरेंडर कर दी, डिस्क्लोज कर दिया उसको उसने, तो अब क्या करना है आपको। एक तो ना जो कंपनी रेजिग्नेशन करती है तो कारो का एक दूसरा क्लोज आएगा यहाँ पे, वो बाद में वो भी क्लोज लगा देना, प्लस ये वाला तो लगेगा कि उसने डिस्क्लोज कर दिया अपनी अनरिकॉर्डेड इनकम, वो अलग लगेगा। अब यहाँ पे क्लोज नंबर नाइन लगता है रीपेमेंट ऑफ ड्यूज, नो, वहां पे अपन पढ़ा था क्लोज नंबर थ्री फोर के अंदर अपने पढ़ा था कि जब कंपनी लोन देती है, कंपनी लोन देती है, यहाँ पे अपन पढ़ रहे क्लोज नंबर नाइन के अंदर जब कंपनी ने लोन लिया, कंपनी ने लोन लिया, रीपे करते वक्त कंपनी ने धोखा कर दिया, रीपे करते वक्त धोखा कर दिया कंपनी ने, तो इसको क्या करना है, एस ए फाइव सेवन से लिंक कर देना, गोइंग कंसर्न की कंपनी लोन नहीं चुका पा रही तो कंपनी हो सकता है बर्बाद हो सकती है। क्लोज थ्री फोर से लिंक मैंने इसलिए बोला कि वहां पे लोन देने की बारी थी, अपन वहां पे दिया था, यहाँ पे ले रहे हैं, ठीक है ना, तो ये मैंने तुमको इसलिए लिंक कराया यहाँ पे।
डिफॉल्ट, क्या कंपनी ने किसी भी लेंडर से, किसी भी मतलब चाहे इंडिविजुअल, राम, घनश्याम, कोई भी कंपनी, किसी भी बैंक, कहीं से भी लोन लेके कहीं पे भी डिफॉल्ट करा है क्या आज तक? कभी भी कोई डिफॉल्ट, मतलब अभी डिफॉल्ट करा है क्या इस साल? कोई भी, चाहे इंटरेस्ट हो या फिर प्रिंसिपल अमाउंट हो, कोई भी किसी भी लेंडर से डिफॉल्ट करा है क्या? अगर करा है तो किस नेचर की बोरिंग क्या थी, डेट थी, क्या था, नाम क्या था उस लेंडर का, लेंडर वाइज नाम दो उसका, कौन सा अमाउंट जो ड्यू डेट पे, अमाउंट जो ड्यू डेट पे पे नहीं करा है, प्रिंसिपल अमाउंट या इंटरेस्ट का अमाउंट है, कितने दिन का डिले हो गया और क्या रिमार्क है, ये सब बताना। कोई भी डिफॉल्ट कराया तो ये सारी डिटेल आपको देनी पड़ेगी, लेंडर वाइज डिटेल दो। केवल रीशेड्यूल में रिस्ट्रक्चर हुआ तो उसका मतलब ये नहीं कि आपको रिपोर्टिंग नहीं करनी, तो भी हम डिफॉल्ट ही मानेंगे कि अभी ना आपका लोन का पीरियड था कि आपको ना इस डेट पे मुझे लोन दे देना था, इस डेट पे लोन दे देना था, तो यहाँ पे आपने डिफॉल्ट कर दिया, तो उसने बोला चल रिस्ट्रक्चर कर देता हूँ तो मुझे चार साल बाद लोन दे देना, आप रीपे कर देना। तो यहाँ पे तो आप डिफॉल्ट कर चुके हो ना, तो हम तो उसको डिफॉल्ट ही मानेंगे। एक बार तो डिफॉल्ट मान के हम आपकी रिपोर्टिंग करेंगे ही करेंगे। अब वो रिस्ट्रक्चर कर दिया वो बात की बात है, रीशेड्यूल रिस्ट्रक्चर, पर एक बार तो हम उसको रिपोर्टिंग करेंगे ही करेंगे डिफॉल्ट मान के। क्या कंपनी कभी भी बैंक या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने उसको विलफुल डिफॉल्टर माना है क्या? कभी भी बैंक या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने उसके लिए खिलाफ सर्टिफिकेट इशू कर दिया कि ये बंदा विलफुल डिफॉल्टर है, जानबूझ के पैसे खा के भाग जाता है। फंड डाइवर्ट करा है क्या? जिस पर्पस के लिए आपने पैसा लिया था ना, लोन लिया था जिस बैंक से, तो वो उसी पर्पस के लिए लगाना। अगर आपने लोन लिया था रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने के लिए, तो रिसर्च डेवलपमेंट करो, कंपनी का काम करो। आप ये नहीं कि घर के अय्याशा कर रहे हो उस पैसों की, मतलब जिस पैसे के लिए बैंक को बोल के, जिस पैसे के लिए बैंक या जिसको भी बोल के जिस पैसे के लिए लोन लिया था, तो उसी पर्पस के लिए यूटिलाइज होना चाहिए। अगर नहीं हुआ तो फंड डाइवर्जन कहलाता है वो। Short term to long term, ये भी फंड डाइवर्जन कहलाता है कि अगर आपने जो शॉर्ट टर्म लोन लिया है ना, तो उसको शॉर्ट टर्म पर्पस के लिए यूज लो, वर्किंग कैपिटल के लिए आपने लोन लिया है तो इन्वेंट्री खरीदने के लिए लोन दो, या फिर नॉर्मल ओपेक्स के एक्सपेंडिचर के लिए लोन करो। आप उससे फिक्स असेट नहीं खरीद सकते हो, शॉर्ट टर्म लोन है, उस शॉर्ट टर्म लोन को कभी भी लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए यूज नहीं ले सकते, ठीक है ना। तो क्या कभी भी शॉर्ट टर्म लोन कभी भी लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए यूटिलाइज हुआ है क्या? वर्किंग कैपिटल इन्वेंट्री खरीदने के लिए लिया था, पर मैंने तो उसे बहुत बड़ी मशीनरी गाड़ी खरीद ली, नहीं कर सकते, डाइवर्जन रिपोर्ट करना पड़ेगा। फंड फॉर सब्सिडरी जेवी, कोई भी आपने फंड उठाया है क्या मार्केट से जेवी सब्सिडरी वगैरह को बांटने के लिए, कि आपने जेवी सब्सिडरी ने लोन नहीं लिया, आपने लोन लेके उनको बांट दिया, कोई भी ऐसा कंपनी ने कोई भी ऐसा फंड लिया है क्या सब्सिडी एसोसिएट जेवी की कोई भी ऑब्लिगेशन मीट करने के लिए? Pledge security of subsidiary JV, आपने कोई भी लोन लिया है क्या किसी भी कहीं से भी, और आपने बदले में जो सिक्योरिटी दी ना, तो आपके पास क्या कंपनी होल्डिंग, आप, आपके पास जो भी शेयर सिक्योरिटी थी उसकी सब्सिडरी एसोसिएट जेवी की, आपने बदले में वो सिक्योरिटी में रख दिया कि आपके पास जो भी शेयर्स थे ना सब्सिडरी एसोसिएट जेवी के, उसको मॉर्गेज करा के रख दिया कि हाँ भाई तुम ये रख के मुझे लोन दे दो। तो ऐसा कुछ भी आपने करा है क्या कि आपके पास सब्सिडरी जेवी एसोसिएट के जो भी शेयर सिक्योरिटी पड़ी थी उसको प्लेज करा के आपने लोन दे दिया, उसको प्लेज करा के आपने लोन दे दिया।
ठीक है ना। तो ड्यूज के अंदर देखना पड़ेगा, वो भी डिफॉल्ट कराया गया, विलफुल डिफॉल्टर बैंक ने बोला है क्या, फंड डाइवर्ट कराया क्या उसने कहीं पे भी पर्पस के हिसाब से शॉर्ट टर्म को लॉन्ग टर्म में पैसा में लगाया है क्या, फंड जेवी सब्सिडी के हिसाब से लिया था क्या, फिर फंड जेवी सब्सिडी की शेयर्स वगैरह को मैंने मॉर्गेज करके लिया है क्या, मॉर्गेज वर्ड नहीं सॉरी प्लेज। लोन ऑब्टेन करा था मैंने आर एन डी इक्विपमेंट खरीदने के लिए, पर बाद में पता पड़ा डायरेक्टर ने उसकी कार के लिए यूज कर लिया, मतलब जिस पर्पस के लिए लिया था वो एक्चुअल यूटिलाइजेशन यूटिलाइज नहीं हुई, मुझे यहाँ पे बताना पड़ेगा। लोन का मैंने डिफॉल्ट कर दिया, पांच इंस्टॉलमेंट में से मैंने तीन इंस्टॉलमेंट ही, ही पे करी, बाकी को मैंने रीशेड्यूल करा दिया। रीशेड्यूल का मतलब नहीं होता कि हम आपको रिपोर्टिंग नहीं करेंगे, आप रिपोर्टिंग तो करेंगे क्योंकि एक बार तो आपका डिफॉल्ट हो चुका है, ये फॉर्मेट में रिपोर्टिंग हमको आपको करनी पड़ेगी। डिफॉल्ट करा रीपेमेंट में पाँच अप्रैल को, पर ना नहीं ड्यू डेट थी 28 फरवरी की, पर 5 अप्रैल 2021 को उसने पे करा डिफॉल्ट, मतलब ड्यू डेट तो थी, मतलब बैलेंस शीट डेट क्या होती है मार्च, बैलेंस शीट ये फरवरी है, पे कब करा अप्रैल के अंदर, पे कब कर देना फरवरी के अंदर, तो मार्च के अंदर ही हो गया। तो क्या ये एडजस्टिंग इवेंट है क्या, डिफॉल्ट करा है ना, बैलेंस शीट डेट पर डिफॉल्ट एग्जिस्ट तो करता है ना, तो मैं रिपोर्ट करूंगा, पर मैं रिपोर्ट में लिख दूंगा कि हाँ भाई पाँच अप्रैल को उसने पे कर दिया था, रिपोर्टिंग है तो सही, पर मैं लिख दूंगा कि हाँ भाई उसने पाँच अप्रैल को पे कर दिया था, अट्ठाईस फरवरी को ड्यू चल रहा था, पर मैं लिख दूंगा पाँच अप्रैल को उसने पे कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं। टेम्परेरी मैंने शॉर्ट टर्म डिपॉजिट में डाल दिया टर्म लोन, जो फैक्ट्री के लिए मुझे लिया था कि फैक्ट्री बनाने के लिए, पर मैंने उसको डिपॉजिट करा दिया उस पैसे के लोन लेके, पर्पस गलत यूटिलाइज ले लिया, रिपोर्ट करना पड़ेगा। दस नंबर का क्लोज की कोई प्रिफरेंशियल अलॉटमेंट, ऊपर वाला पहले अपन पढ़ा, नौ नंबर का कि लोन लिया अपन ने, लोन लेके उसको कहीं भी गलत जगह पर्पस पे यूटिलाइज नहीं करना। तो अब ये भी यही बोलता है कि अभी मैंने प्रिफरेंशियल अलॉटमेंट पैसा उठाया कहीं भी मार्केट से प्रिफरेंशियल अलॉटमेंट करके, एफपीओ उठा के आईपीओ एफपीओ कोई भी मैंने इशू करा मार्केट से, आईपीओ एफपीओ मैंने इशू करा, तो आईपीओ एफपीओ से जो भी मैं पैसा आया, तो जिस पर्पस के लिए मैंने आईपीओ एफपीओ इशू करा था, पैसा उठाया था, उसी पर्पस के लिए मुझे यूज लेना है। और अगर कुछ कुछ गाइडलाइन होती है प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट की, कि अगर आप आ, किसी स्पेसिफिक बंदे को प्रेफरेंस देके आप पैसा उठा रहे हो ना कि इसी बंदों से उठाना मुझे स्पेसिफिक, तो कुछ कंपनी की कंडीशन है वो मैंने फॉलो करी है क्या। तो फर्स्ट वाला तो क्या है कि जो ऊपर वहाँ पे था ना कि मैंने आई ऊपर लोन का पैसा, तो वैसे आईपीओ एफपीओ का पैसा, चाहे डेट इंस्ट्रूमेंट इशू करा आपने आईपीओ या फिर एफपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर या फिर फर्दर पब्लिक ऑफर सेकंड बार थर्ड बार, तो वो जिस पर्पस के लिए आपने पैसा उठाया था उसी पर्पस के लिए आपने यूज लिया है। प्लस प्रिफरेंशियल अलॉटमेंट अगर आपने किसी को कराया है प्राइवेट प्लेसमेंट या फिर प्रिफरेंशियल अलॉटमेंट में किसी स्पेसिफिक बंदों को मैंने शेयर से पैसा उठाया है, तो उसमें कंपनी की कुछ रिक्वायरमेंट है सेक्शन 42 और सेक्शन 62, वो रिक्वायरमेंट पूरी करी है मैंने, प्लस जिस काम के लिए जिस पर्पस के लिए पैसा था वो पर्पस मैंने मीट करा, तो पर्पस मुझे हर बार देखना पड़ेगा।
फ्रॉड बाय और ऑन द कंपनी, यहाँ पे सेक्शन 240 से भी लिंक कर देना। तो फ्रॉड रिपोर्टिंग एक तो 240 में जाती है, एक सेक्शन 143 सब सेक्शन 12 में जाती है और एक कारो में भी जाती है। तो तीन चीज आपको एक साथ लिखनी पड़ेगी फ्रॉड के अंदर। तो भाई मुझे ये देखना है यहाँ पे कि फ्रॉड या तो कंपनी ने किसी पे करा है, या तो कंपनी ने किसी पे करा है, या कंपनी पे किसी ने करा है, या तो कंपनी ने किसी पे करा है या कंपनी पे किसी ने करा है। ऐसा कोई भी केस है तो वहां पे आपको बताना पड़ेगा। क्या कोई भी फ्रॉड बाय द कंपनी और फ्रॉड ऑन द कंपनी, या तो कंपनी ने किसी पे करा है या किसी ने कंपनी पे करा है। तो कोई भी ऐसा फ्रॉड अगर आपको नोटिस हुआ, कोई भी फ्रॉड आपको ऐसा नोटिस हुआ तो आपको बताना पड़ेगा कि उसका नेचर क्या था और उसका अमाउंट क्या था, कोई भी ऐसा फ्रॉड। और कोई भी उसको ऑडिटर को भी बताना पड़ेगा कि सेक्शन 143 सबसेक्शन 12 जो करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को आपको फ्रॉड की रिक्वायरमेंट, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट को बताना पड़ता है ना कि अगर कभी भी हम्म, कभी भी एक करोड़ के ऊपर का फ्रॉड गया है, कभी भी एक करोड़ के ऊपर का फ्रॉड हुआ है, तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट को ऑडिटर को बताना पड़ता है सेक्शन 143 सबसेक्शन 12, वो नीचे आएगा वैसे चैप्टर के नीचे एंड में आएगा वो एंड एंड के अंदर, तो सेक्शन 143 सबसेक्शन 12। तो अगर कोई भी ऐसा ऑडिटर ने कहीं पे बताया क्या, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट को बताया है क्या ड्यूरिंग द ईयर की 143 सबसेक्शन 12 के अंदर कि हाँ भाई यहाँ पे फ्रॉड हुआ है, तो वो यहाँ पे रिपोर्ट करना पड़ेगा। क्या ऑडिटर ने कंसिडर करिए whistle blower complaint, whistle blower policy जो होती है हर कंपनी के अंदर कि किसी भी बंदे को अगर लगे एम्प्लॉय वगैरह को कि हमारी कंपनी में फ्रॉड हो रहा है, तो वो सेबी टीसीडब्ल्यूजी को एक पोर्टल होता है विसल ब्लोअर कंप्लेन का, तो विसल ब्लोअर कंप्लेन वो कोई भी एम्प्लॉय रेस कर सकता है, कोई भी कंप्लेन रेस कर सकता है वो, तो वो ऑडिटर को कंसिडर करना है कि विसल ब्लोअर कंप्लेन कहाँ कहाँ हुई है। तो यहाँ पे ना वो फ्रॉड आएंगे जो या तो मैंने नोटिस करे या फिर ऑडिटर ने खुद ने नोटिस करे या फिर किसी ने रिपोर्ट करे, किसी दूसरे बंदे ने आके रिपोर्ट करा कि यहाँ पे फ्रॉड है, सेक्शन 240 तो कंप्लाई करना ही करना है। सस्पेक्टेड फ्रॉड नहीं कि मेरे को केवल सस्पेक्ट है वो नहीं, या तो मैंने खुद ने नोटिस करे या फिर किसी ने मुझे रिपोर्ट आके करे, प्लस मटेरियलिटी तो चेक करनी है, छोटा मोटा छिंदी मिंदी फ्रॉड तो छोड़ दूंगा मैं। अब ना देखो ये वाला मैं तो पढ़ा ही देता हूँ, चलो अभी ये वाला जो था ना, इसकी सेक्शन, इसकी क्लोज नंबर 11 की रिक्वायरमेंट थी कि किसी ने कंपनी पे करा है या फिर कंपनी ने किसी पे करा है, पर सेक्शन 143 सबसेक्शन 12 क्या बोलता है, 143 सबसेक्शन 12 पे रिपोर्टिंग कब लगती है, उसमें तो कंपनी पे किसी ने कराया, किसी ने भी कंपनी पे कराया, सब जगह रिपोर्ट करना है फ्रॉड। पर 140 सबसेक्शन 12 बोलता है किसी भी एम्प्लॉय या फिर ऑफिसर ने, ऑफिसर ने कंपनी पे फ्रॉड करा है क्या, कंपनी पे फ्रॉड करा है क्या, तो अगर ये कंडीशन पूरी हो रही है, एम्प्लॉय ऑफिसर ने कंपनी पे फ्रॉड करा है क्या, तो आपको यहाँ पे 140 सबसेक्शन 12 की रिपोर्टिंग लगती है। मतलब वेंडर कस्टमर ने कंपनी पे करा है तो इधर रिपोर्टिंग नहीं लगेगी, कंपनी ने किसी पे करा है तो इधर रिपोर्टिंग नहीं लगेगी 140 सबसेक्शन 12 के अंदर, कारों में लगेगी पर 140 सबसेक्शन 12 पे नहीं लगेगी।
तो ये वही हो गया, कोई भी फ्रॉड हुआ है against the company by a vendor, by a vendor, अगर वेंडर के थ्रू हुआ है तो 143 सबसेक्शन 12 की नहीं लगेगी। पर आईसीएआई ने एक और अल्टरनेटिव दिख दिया कि अगर वेंडर ने एम्प्लॉय के साथ मिलके करा है तो, तो 143 सबसेक्शन 12 की रिपोर्टिंग भी लगेगी, प्लस इस केस के अंदर भी उसकी तो लगेगी, कारो की रिपोर्टिंग तो लगेगी लगेगी। तो ये वही है, कारो की रिपोर्टिंग भी लग बता देना और यहाँ पे 143 सबसेक्शन 12 की बताना। Company is committed a major fraud on its customer, company ने मेजर फ्रॉड करा है कस्टमर पे, तो इस पे 143 सबसेक्शन 12 नहीं लगेगा, उस पे तो केवल वो लगता है कि एम्प्लॉय ने कंपनी पे क्या करा, तो यहाँ पे केवल वो लगेगा, कारो का क्लोज ही लगेगा, ठीक है ना, कारो का clause number 11। Plus as an auditor, as an auditor मुझे केवल फाइनेंशियल फ्रॉड से मतलब है, फाइनेंशियल फ्रॉड से, मुझे कोई भी ऑपरेशन फ्रॉड से मतलब नहीं है। जैसे इसका क्वेश्चन आया हुआ है नीचे कि कंपनी ना कस्टमर के साथ छोटा मोटा फ्रॉड कर रही है कि प्योरिटी ऑफ गोल्ड सही नहीं बता रही, ज्वेलरी बिजनेस है, वो बोल रहा है कि ये चौबीस कैरेट का बिल्कुल सोना है, बिल्कुल खरा सोना है, पर असली के अंदर तो बारह कैरेट का सोना है, तो कंपनी कस्टमर के साथ छोटा मोटा फ्रॉड कर रही है, तो मुझे कोई लेना देना नहीं, आप बिजनेस के अंदर थोड़ा बहुत झूठ वूठ बोल रहे हो कस्टमर से, मुझे उस फ्रॉड से कोई मतलब नहीं है। तो मेरे को वो नहीं देखना है जिसका फाइनेंशियल इंप्लीकेशन हो, मेरे को केवल उसी फ्रॉड से मतलब है जहाँ मेरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट हिल रहा है, तो मेरे को धंधे से मतलब नहीं है। पर हाँ, अगर सामने वाला कस्टमर केस वेस कर देगा, लिटिगेशन कर देगा, तो उस कॉस्ट को मुझे बुक्स में लेना पड़ेगा, बस। तो सेक्शन 240 भी लिख देना। तो सेक्शन 240 भी यही बोलता है कि जब तक मेरी बुक्स ऑफ अकाउंट्स पे कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, मटेरियल स्टेटमेंट नहीं हो रहा है एफएस के ऊपर, तब तक मेरे पे कोई इंप्लीकेशन नहीं है, तो कारो रिपोर्टिंग भी मुझ पर नहीं करनी है। ट्वेल्थ क्लास की निधि, निधि कंपनी, निधि कंपनी जो होती है, निधि कंपनी के अंदर अपन को रिक्वायरमेंट चेक करनी है कि अगर कंपनी निधि कंपनी है, अगर कंपनी जिसके अपन ऑडिट कर रहे हो निधि कंपनी है, तो निधि कंपनी में अपन को चेक करना है, कोई भी निधि कंपनी है तो अपन को देखना है उसका net on fund is to deposit का रेशियो जो है वन इस टू ट्वेंटी होना चाहिए। वन इस टू ट्वेंटी क्या होना चाहिए? नेट ऑन फंड और रेशियो और टू डिपॉजिट का रेशियो वन इस टू ट्वेंटी होना चाहिए। Net on fund to deposit ratio one is to twenty, net on fund to deposit ratio one is to twenty. अभी बताओ नेट ऑन फंड क्या होता है सर? नेट ऑन फंड मतलब कुछ नहीं होता है, कैपिटल मान लो तुम एक तरीके से कैपिटल। नेट ऑन फंड मतलब paid up equity share capital and free reserve, paid up equity share capital and reserve minus minus accumulated loss and intangible asset, minus accumulated loss and intangible asset, ठीक है। ये यहाँ पे इक्विटी है, प्रीफरेंस वर्ड नहीं है, ध्यान रखना, तो प्रीफरेंस शेयर इंक्लूड नहीं होते। तो equity share capital plus reserve plus free reserve, जितने फ्री रिजर्व है minus accumulated loss and intangible asset, ये होता है नेट आउट फंड इसका। कुल मिला के, कुल मिला के शेयर कैपिटल हो गया एक तरह से, equity share capital minus losses हो गया एक तरीके से, इंटेंजिबल असेट भी माइनस कर लेना यहाँ पे।
ठीक है, तो ये नेट आउट फंड होता है। तो अब डिपॉजिट लायबिलिटी क्या होता है, net own fund is to deposit. जो भी डिपॉजिट उसने ले रखी है, सेविंग बैंक अकाउंट उसने अपने अंदर ले रखा है, किसी भी बंदों से फिक्स डिपॉजिट ले रखी है, रिकरिंग डिपॉजिट ले रखी है, सेविंग डिपॉजिट ले रखी है, वो सारे, तो इसका रेशियो वन इस टू ट्वेंटी होना चाहिए। इसका रेशियो क्या होना चाहिए, एटलीस्ट वन इस टू ट्वेंटी का होना चाहिए। Ten percent of unencumbered term deposit to meet out the liability, जो दस परसेंट ऑफ अनइनकम्बर्ड डिपॉजिट है उसकी अपनी लायबिलिटी मतलब रखनी है, उसके पास जो भी डिपॉजिट उसके पास है वो टेन परसेंट आपको अपने पास रखना ही रखना है, जितनी भी डिपॉजिट है सारा पैसा लैंड मत कर देना दूसरी दूसरी जगह उठा के। तो ten percent of unencumbered term deposit आपको अपने पास रखना ही रखना है। टेन परसेंट अनइनकम्बर्ड डिपॉजिट आपको अपने पास रखना ही रखना है। अनइनकम्बर्ड डिपॉजिट मतलब जिसके ऊपर कोई भी लाइबिलिटी ना हो जिसके ऊपर, ठीक है। तो net own fund is to deposit one is to twenty, ten percent unencumbered deposit आपको रखना है, one is to twenty net own fund is to deposit, और टेन परसेंट अनइनकम्बर्ड डिपॉजिट आपको अपने पास रखना ही रखना है। प्लस निधि कंपनी ने कभी भी कोई डिफॉल्ट नहीं करा है इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट और रीपेमेंट करने के अंदर, कभी भी जो उसने पैसा रीपे करने के अंदर कभी भी डिपॉजिट नहीं करा है, अगर करा है तो आपको उसकी डिटेल्स यहाँ पे देनी है, ठीक है। तो वन इस टू ट्वेंटी की डिटेल रखना है, one is to ten percent unencumbered deposit भी रखना है, प्लस कभी भी कोई डिफॉल्ट नहीं करा, ये चीज़ आपको चेक करनी है। ट्रांजेक्शन विद रिलेटेड पार्टी, इसको ना एक क्लोज थ्री के अंदर अपन ने लिया था, लोन दे रहे थे रिलेटेड पार्टी को। अगर आप ऐसी बात होती कि आपने लोन लिया है तो इधर आ जाएगा, तो मतलब रिलेटेड पार्टी से कोई भी ट्रांजेक्शन हुआ है तो वो इधर आ जाएगा। इसको सेक्शन एस ए फाइव फिफ्टी जो रिलेटेड पार्टी से डील करता है, ए एस एटीन और इंड एस ट्वेंटी फोर रिलेटेड पार्टी से डील करता है, उससे आप कर सकते हो लिंक। सेक्शन 177 188, ये होता है कंपनीज एक्ट का, मुझे नहीं पता आपका कंपनीज एक्ट कैसा है अभी। सेक्शन 177 188 डील करते हैं रिलेटेड पार्टी से, रिलेटेड पार्टी का ट्रांजैक्शन करने के पहले ऑडिट कमेटी से अप्रूवल लेनी पड़ती है। सेक्शन 188 के अंदर मतलब कि अगर इस लिमिट के अंदर है तो जनरल अप्रूवल से काम पड़ जाएगा, जनरल रिजोल्यूशन से काम चल जाएगा, पर अगर उस लिमिट से ऊपर गया तो आपको स्पेशल रिजोल्यूशन लगाना पड़ेगा रिलेटेड पार्टी के लिए ट्रांजेक्शन करने के लिए। तो वो जितने भी कंपनीज एक्ट के सेक्शन है रिलेटेड पार्टी के लिए, सेक्शन 177 188, क्या आपने वो कंप्लाई करे है या नहीं करे वो ऑडिटर को बताना पड़ेगा। क्या सारे ट्रांजेक्शन जो भी रिलेटेड पार्टी के साथ हुए हैं वो कंपनी ने वन सेक्शन और वन एटी एट, वन सेवेंटी सेवन और वन एटी एट से कंप्लाई करे या नहीं करे कंपनी के। प्लस जो भी रिलेटेड पार्टी के लिए डिस्क्लोजर होने चाहिए थे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, वो एप्लीकेबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से डिस्क्लोजर उन्होंने दे रखे, जो भी डिस्क्लोजर होने चाहिए थे वो एप्लीकेबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से डिस्क्लोजर दे रखे, वो सारे डिस्क्लोजर दे रखे। बाकी ऐसे फाइव फिफ्टी के हिसाब से ऑडिटर को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो पूरी करनी ही करनी है। बोरोइंग ली अपन ने पेरेंट्स, यहाँ पे बोरोइंग ली है तो रिलेटेड पार्टी से बोरोइंग ली है आपने, तो आपको यहाँ पे डिस्क्लोजर करना है। इंटरनल ऑडिट सिस्टम, क्या कंपनी के पास कोई भी इंटरनल ऑडिट सिस्टम है क्या? इंटरनल ऑडिट क्या कंपनी के पास है क्या? तो वो रिपोर्ट इंटरनल ऑडिटर को स्टैट्यूटरी ऑडिटर चेक करेगा। इंटरनल ऑडिटर की जो भी रिपोर्ट है ना, इंटरनल ऑडिटर ने जो भी रिपोर्ट दी है वो स्टैट्यूटरी ऑडिटर चेक करेगा, क्या कंपनी के पास इंटरनल ऑडिट सिस्टम है क्या, और वो जो भी रिपोर्ट है वो स्टैट्यूटरी ऑडिटर चेक करेगा, वो उसकी इंटरनल ऑडिटर की जो भी रिपोर्ट है वो स्टैट्यूटरी ऑडिटर चेक करेगा। और जो इंटरनल ऑडिट सिस्टम है ना आपका, वो कंपनी की साइज और नेचर के हिसाब से ठीक है। कंपनी बहुत बड़ी है पर आपका इंटरनल ऑडिट सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो वो यहाँ पे रिपोर्ट करना पड़ेगा। तो सॉरी, कंपनी के साइज और नेचर के हिसाब से आपको इंटरनल ऑडिट सिस्टम है या नहीं वो बताना पड़ेगा, प्लस इंटरनल ऑडिटर की रिपोर्ट आपको चेक करनी पड़ेगी as an statutory auditor. Non cash transaction with director, director के साथ कोई भी नॉन कैश ट्रांजैक्शन कि आपने उसकी बिल्डिंग लेके मैंने मेरी कार उसको दे दी, मैंने उसकी कार लेके मैंने मेरी बिल्डिंग उसको दे दी, मतलब नॉन कैश ट्रांजैक्शन आपने उसके साथ करा है, वहां पे आपने कैश के मॉनेटरी ट्रांजैक्शन नहीं करा, जो वस्तुओं का आदान प्रदान जिसको अपन बोलते हैं बार्टर सिस्टम, आपने कभी भी कोई डायरेक्टर के साथ करा है क्या? तो क्या कंपनी कभी भी नॉन कैश ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व हुई है क्या डायरेक्टर या फिर डायरेक्टर के जान पहचान वाले, डायरेक्टर के रिलेटिव जिस कंपनी में डायरेक्टर इंटरेस्टेड था उसके साथ, तो डायरेक्टर या फिर जो डायरेक्टर के जान पहचान वाले पर्सन एसोसिएट डायरेक्टर अगर करा है तो इसकी कंपनी एक्ट की सेक्शन 192 लगता है कि अगर कभी भी नॉन कैश ट्रांजैक्शन आप डायरेक्टर के साथ कर रहे हो तो कुछ कंडीशन कंप्लाई करनी पड़ती है, स्पेशल रिजोल्यूशन फलाना ढीकरा, तो वो आपने कंप्लाई करा है नहीं करा, वो आपने कंप्लाई करा है नहीं करा वो देखना पड़ता है। नॉन कैश ट्रांजेक्शन करा है mister Ram one of it director, तो डायरेक्टर के सन के साथ करा है, डायरेक्टर के साथ नहीं करा, डायरेक्टर के सन के साथ करा है, उसके उसको एक असेट लिए और दूसरी असेट दे दी, एक असेट लेके दूसरी असेट दे दी, तो वो यहाँ पे 192 का लिखना है। एक क्वेश्चन आया था रिसेंट एग्जाम में जिसके अभी तक सजेस्टेड आंसर निकाला नहीं है आईसीएआई ने, तो इसलिए वो अपनी बुक में नहीं है, पर मैं जैसे जैसे आंसर आएगा वो निकाल दूंगा। तो उसके अंदर तुमको यहाँ पे बस सेम टाइप का क्वेश्चन था, बस वहाँ पे non cash transaction word use नहीं लिया था, तुमको ध्यान में रखना है। वहाँ पे था कि कंपनी के पास एक लैंड थी, वो कंपनी के पास जो लैंड थी ना, वो कंपनी ने डायरेक्टर के जान पहचान वाले को या डायरेक्टर को दे दी, और उस बंदे के पास एक दूसरी लैंड थी, लैंड टू थी, तो वो कंपनी ने ले ली। अब आइडेंटिफाई करो कि ऑडिटर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है इसको लेके, तो अब बच्चों को पता ही नहीं पड़ा था इस पर कारो रिपोर्टिंग लगेगी, तो वो चीज़ ध्यान रखना। अगर ऐसा कुछ हो जाए तो तुमको इधर यहाँ पे ध्यान रखना है। यहाँ पे तो वर्ड था नॉन कैश ट्रांजैक्शन, पर जब क्वेश्चन आया था उस पर कोई वर्ड नहीं डालता उन्होंने नॉन कैश ट्रांजैक्शन का। तो सेक्शन 192 फॉलो करना है। सेक्शन 192 प्रोहिबिट करता है डायरेक्टर के साथ कभी भी डायरेक्टर ऑफ द कंपनी और इट्स होल्डिंग, कंपनी या फिर उसके होल्डिंग सब्सिडी एसोसिएट के साथ कभी भी अदर देन कैश में नहीं करना है, वो वो आपको प्रोहिबिट करेगा अगर ऐसा ऐसा कुछ हुआ है तो। तो मतलब कुछ कंडीशन फॉलो करनी पड़ेगी उसको ओवरऑल। तो ये 192 की दो कंडीशन है, वो आपको देख लेनी है। रजिस्ट्रेशन विद आरबीआई, अपन ने एनबीएफसी चैप्टर पढ़ रखा है। एनबीएफसी चैप्टर के अंदर नहीं था कि कभी भी 50% ऑफ फाइनेंशियल एसेट आपकी हो, 50% फाइनेंशियल एसेट ही हो आपकी, 50% इनकम हो, तो आपको आरबीआई के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना पड़ जाएगा, आपको एनबीएफसी बन जाओगे आप। तो ऐसी कोई भी आप कंपनी होगा जो आपको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। क्या आपको आरबीआई के अंदर रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत है क्या? मतलब हो सकता है आप एनबीएफसी हो, सकता हो आप एनबीएफसी हो, तो आपको रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत पड़ जाए, तो क्या आपको 45 ए के अंदर आरबीआई के रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत है क्या? ये अपन एनबीएफसी में देखा था अपन ने। क्या आप अगर एनबीएफसी का बिजनेस कर रहे हो, एनबीएफसी हाउसिंग फाइनेंस एक्टिविटी, तो आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है या बिना सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन के धंधा कर रहे हो? तो पहले तो क्या आपको रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट है क्या? रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट है क्या आरबीआई के अंदर 45 ए के हिसाब से आपको रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट है क्या? और रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट तो भी आप एनबीएफसी वगैरह हो तो भी आप विदाउट सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन धंधा कर रहे हो क्या?
क्या whether a company is a core investment company, core investment company अपन ने एनबीएफसी चैप्टर के अंदर पढ़ा था। क्या कंपनी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है क्या, क्या कंपनी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है क्या, और क्या ग्रुप के अंदर एक से ज्यादा कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी का, जो आपका ग्रुप कंपनीज है ना उसके अंदर एक से ज्यादा कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है क्या। तो इसके अंदर क्या पॉइंट है कि क्या आपको 45 आई ए ऑफ आरबीआई के अंदर रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत है क्या, आरबीआई के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना है क्या, क्या आप एनबीएफसी हो, आपको पता ही नहीं पड़ा, पचास परसेंट ऑफ फाइनेंशियल असेट, पचास परसेंट ऑफ इनकम आपकी अगर फाइनेंशियल इनकम उससे आ रही है एनबीएफसी से, तो मतलब ये एनबीएफसी में पता पड़ जाएगा। अगर आपने एनबीएफसी चैप्टर अभी तक नहीं पढ़ा है तो ये एनबीएफसी में आएगा क्या वो पचास पचास परसेंट। अभी यहाँ पे लिख लो एनबीएफसी लिख लो तुम यहाँ पे, एक काम करो अगर तुमने नहीं पढ़ा तो एनबीएफसी पचास परसेंट एंड पचास परसेंट ऐसा लिख दो बस, बाकी तुम एनबीएफसी चैप्टर पढ़ोगे तो तुमको पता पड़ जाएगा। तो वो तो आपको रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत होती है, आप बिना उसके रजिस्ट्रेशन के सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन के आप धंधा कर रहे हो, क्या आप कोर, ये भी एनबीएफसी के दोनों पॉइंट है, सर्टिफिकेट और रजिस्ट्रेशन, आपके पास कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी हो क्या, क्या आप और आपके ग्रुप में एक से ज्यादा कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी और भी है क्या। कैश लॉसेस, क्या कभी भी कंपनी ने कैश लॉसेस इनकर करे क्या during the financial year and immediately preceding the financial year, क्या कंपनी ने कैश लॉसेस इनकर करे क्या during the financial year and immediately preceding financial year, तो आपको यहाँ पे रिपोर्ट करना है। तो यहाँ पे वैसे वर्डिंग तो पता है क्या है कि जब आपने करंट ईयर में भी फाइनेंशियल लॉस भुगता और पिछले साल में भी financial cash loss, cash loss की बात हो रही है, डेप्रिसिएशन वगैरह की नहीं, कैश लॉस, कैश लॉस की, तब आपको रिपोर्ट करना है कि इस साल भी और पिछले साल भी। पर आईसीआई जनरली ना अगर केवल इस साल ही उसने कैश लॉस करा है ना तो भी रिपोर्टिंग कर देता है आईसीआई, तो, तो आप तो आप भी कर देना, ठीक है ना। तो अगर कभी भी आपने कैश लॉस भुगता है इस साल या और पिछले साल, तो आपको उसका अमाउंट बताना है, उसका अमाउंट बताना है। Resignation by any statutory auditor, केवल स्टैट्यूटरी ऑडिटर की बात हो रही है, इंटरनल ऑडिटर वगैरह की बात नहीं हो रही है। क्या ड्यूरिंग द ईयर किसी भी स्टैट्यूटरी ऑडिटर ने रिजाइन दिया है क्या, चाहे वो टैक्स ऑडिटर भी क्यों नहीं हो, टैक्स ऑडिटर हो, जीएसटी ऑडिटर, वो स्टैट्यूटरी मतलब लॉ एंड रेगुलेशन के हिसाब से अपॉइंट हुआ है ना, इसीलिए। तो वेदर द कोई भी रेजिग्नेशन स्टैट्यूटरी ऑडिटर ने दिया है क्या, अगर वो रेजिग्नेशन उसने दिया है तो स्टैट्यूटरी ऑडिटर कुछ रिप्रेजेंटेशन देके जाता है कि मैंने क्यों रेजिग्नेशन दिया है, तो वो नए ऑडिटर को चेक करनी पड़ेगी कि उसने क्यों दिया है। वेदर द ऑडिटर ने उसको चेक करना पड़ेगा कि क्या इश्यू ऑब्जेक्शन कंसर्न थे जिस वजह से उसने ऑब्जेक्शन दिया है। तो एडीटी थ्री के अंदर वो देता है सेक्शन वन फोर्टी सब सेक्शन, तो ये कोर्स में ही नहीं है, छोड़ दो एडीटी थ्री वन, ये कंपनी एक्ट के टाइम पे था, छोड़ दो। तो कंपनी ने अगर स्टैट्यूटरी ऑडिटर ने रिजाइन दिया है तो भी आपको ऑडिटर को चेक करना पड़ेगा उसने रिजाइन क्यों दिया था, उसकी रिप्रेजेंटेशन पढ़ो। Material uncertainty company ability to meet its liability, कोई भी ऐसे फैक्टर है क्या जो ऐसे 570 के अंदर बोलता है ना कि कोई भी ऐसे फैक्टर है क्या कि कंपनी को ऐसे कोई फैक्टर लग रहे हैं कि जिससे वो गोइंग कंसर्न मीट ना हो पाए, गोइंग कंसर्न की उसके एडवर्स फाइनेंशियल रेशियो है, उसको बोरिंग नहीं मिल रही है, उसके रेशियो सारे गिरते जा रहे हैं, लॉस बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे कोई भी इंडिकेटर दिख रही है क्या जिससे आपको लग रहा हो कि ये कंपनी नेक्स्ट वन ईयर तक चली नहीं पाएगी, गोइंग कंसर्न है ही नहीं इसका। तो।
On the basis of auditor देखेगा on the basis of financial ratio, current ratio गिर गया, प्रॉफिट रेशियो गिर गया, जीपी रेशियो गिर गया, सब गिर गया, एजिंग या फिर expected date of realisation, financial asset के रियलाइजेशन मुझे कब होना चाहिए था पर वो असली में नहीं हुआ, लाइबिलिटी मेरे को बहुत ज़्यादा होती जा रही है, इतनी तो मेरे पास असेट बची नहीं है, तो वो देखना पड़ेगा कि ये सारी चीज़ों को देख के पहले तो मैनेजमेंट का प्लान देखेगा भाई, वो बोलेगा कि तुम्हारा रेशियोग्राम मुझे अच्छे नहीं लग रहे, तुम्हारा प्लान बताओ, इसको कैसे तुम चेक करोगे, तो वो चेक करेगा मैनेजमेंट का क्या प्लान है इसको सब कुछ सही करने के लिए। पर अगर ऑडिटर को लगा कि no material uncertainty exist, material uncertainty exist नहीं करती है, कि कंपनी कैपेबल है, कंपनी कैपेबल है कि अभी नेक्स्ट वन ईयर के अंदर जितनी भी लाइबिलिटी आएगी कंपनी पे कर देगी, नेक्स्ट वन ईयर के अंदर जितनी भी लाइबिलिटी आएगी कंपनी पे कर सकती है। ये देखो जो भी नेक्स्ट वन ईयर के अंदर लाइबिलिटी आने वाली है वो कंपनी पे कर सकती है, तो उसको रिपोर्ट करना है। क्या ऑडिटर को ऐसा लगता है, ऑडिटर के ओपिनियन में ऐसा है क्या कि गोइंग कंसर्न है एंटिटी, ऐसा लगता है क्या, वो उसको ऑडिटर को देखना पड़ेगा। बेनामी प्रॉपर्टी की ये उसका फिक्स असेट वाला फर्स्ट पॉइंट था, बेनामी प्रॉपर्टी वाला। रिजाइन कर दिया ऑडिटर ने तो रिजिग्नेशन का यहाँ पे ये अलग लग जाएगा। बस हो गया, दो क्लोजर बाकी अपने। Transfer of unspent CSR amount, company का कोई सीएसआर का प्रोजेक्ट चल रहा था, उसका पैसा उसने पूरा नहीं लगा, two percent of CSR company का होता है ना कि कोई लिमिट पार हो गई तो टू परसेंट ऑफ उसको टर्नओवर सीएसआर करना पड़ेगा, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो वो टू परसेंट ऑफ टर्नओवर उसने पूरा इस बार सीएसआर के लिए उसने पैसा खर्च नहीं करा। तो अब समझो, जैसे अब यहाँ पे मैंने तुमको एग्जांपल दिया है, two percent of average profit उसका सौ लाख आ रहा था, हंड्रेड लाख आ रहा था टू, तो उस हंड्रेड लाख का उसको मतलब सीएसआर करना था उस साल में, पर उसने हंड्रेड लाख में से बीस लाख तो उसने स्पेंड कर दिया, पर अस्सी लाख का अमाउंट उसका अनस्पेंट रह गया, अस्सी लाख का उस साल उसने स्पेंड नहीं करा तो अनस्पेंट रह गया। उस अस्सी लाख में से बीस लाख तो ऐसा था जो ऑन अभी तक उसका कोई प्रोजेक्ट चला ही नहीं था, मतलब ऑन गोइंग प्रोजेक्ट पे नहीं था, ऑन गोइंग प्रोजेक्ट पे नहीं था कि उसका कोई प्रोजेक्ट अभी शुरू ही नहीं करा था। पर साठ लाख ऐसा था जो कोई प्रोजेक्ट के लिए था कि मतलब वो प्रोजेक्ट एक साल में कंप्लीट नहीं होगा, वो वो दो चार साल में मल्टी ईयर्स में कंप्लीट होगा, वो दो एक साल के अंदर बिल्डिंग बना रहे हैं हम कोई सीएसआर के हिसाब से, तो वो मल्टी ईयर में कंप्लीट होगा। कोई प्रोजेक्ट है ऑनगोइंग प्रोजेक्ट जो मल्टी ईयर के अंदर चलता रहेगा, मल्टी ईयर के अंदर। तो बीस लाख तो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट के लिए नहीं था, मतलब बीस लाख तो पता नहीं क्यों इन्होंने स्पेंड नहीं करा। भाई अस्सी लाख में साठ लाख ऐसा है जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट अभी प्रोजेक्ट हमने शुरू कर दिया है वो कुछ टाइम में चल जाएगा। तो ये जो बीस लाख है ना जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट के लिए नहीं है, तो भाई इसने आपको अभी तक अपने हाथ में क्यों रख रखा है, इस पैसे को तुम जाके शेड्यूल सेवन के अंदर जमा कराओ, इन्वेस्टर एजुकेशन फंड वाले जो होते हैं उनके अंदर जमा कराओ।
तो जो अदर देन ऑनगोइंग का पैसा है ना, अदर देन ऑनगोइंग प्रोजेक्ट, उसको within the six month from the year end, year end के सिक्स मंथ के अंदर अंदर आपको शेड्यूल सेवन, शेड्यूल सेवन के अंदर जो फंड है उसके अंदर पैसा जमा करा दो। पर जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट का है कि भाई वो पैसा चल रहा है, हमको बार बार जरूरत पड़ेगी, अभी दो तीन साल तक का प्रोजेक्ट चलेगा, वो दो एक साल का प्रोजेक्ट है, तो ना आप एक काम करो, जैसे ईयर एंड हुआ ना, जैसे ईयर एंड होगा यहाँ पे इस साठ लाख, तो ईयर एंड के तीस दिन के अंदर अंदर एक अलग अकाउंट खुला लो, unspent CSR account, unspent CSR account, उस, उस बैंक अकाउंट में एक बार आप जमा करा दो, जैसे जैसे आपको पैसे की रिक्वायरमेंट हो उधर से निकाल के आप आपके काम में यूज करते रहना। अब पर उस पैसे को, मतलब आप बिल्डिंग बनवा रहे हो आप कोई भी सीएसआर के लिए, तो उसको मैक्सिमम तीन साल के अंदर अंदर आप कंप्लीट करा देना, तीन साल के अंदर अंदर आपको काम खत्म करा देना। अगर तीन साल में नहीं करा पाए तो उसके नेक्स्ट थर्टी डेज में, तीन साल नहीं करा पाए तो उसके नेक्स्ट थर्टी डेज में आपको शेड्यूल सेवन के फंड में ट्रांसफर करना पड़ेगा। यहाँ पे तो तीन छह महीने के अंदर अंदर ही करना है, यहाँ पे पहले तीस दिन के अंदर अनस्पेंड सीएसआर करो और तीन साल के अंदर अगर आपने यूज नहीं कर पाया तो तीन साल के बाद जो तीस दिन आ रहे हैं उसमें आप वहाँ पे जमा करा देना। तो ये उसकी रिक्वायरमेंट, ये मैंने एग्जाम्पल दिया ईजी इलस्ट्रेशन के लिए, ऊपर वाली लैंग्वेज तुमको समझ नहीं आएगी। अदर देन ऑनगोइंग प्रोजेक्ट के लिए तो आपको छह महीने के अंदर अंदर ही आपको जमा करा देना है। पर अगर रिमेनिंग अमाउंट कोई है, मतलब जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट चल रहा है उसके हिसाब से कोई भी ऑनगोइंग प्रोजेक्ट, तो आपको स्पेशल अकाउंट में जमा कराना है सेक्शन वन थर्टी फाइव सिक्स के हिसाब से। मतलब ये लिमिट है नहीं कोर्स के अंदर, पर मैं तुमको समझाने के लिए सब बताना पड़ा मुझे, मतलब असली के अंदर ये वाले कंपनी जब बोलता है ये वाली चीज़ है। अब मैंने बोला था सीएफएस के ऊपर ना कारो नहीं लगता, पर मैं बोला था एक क्लोज तो सीएफएस पे लगता है कि भाई जनरली सीएफएस क्या होता है, बहुत सारे ऑडिट रिपोर्ट और बहुत सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लेके बनता है ना, कि यहाँ पे इसकी ये हो, ये था रिलायंस लिमिटेड, इसके अंदर ए बी सी बहुत सारी कंपनीज हैं, तो सीएफएस तो इधर बन रहा है, तो ना ए बी सी डी इन चार कंपनी में जो भी कारो रिपोर्ट बनी है इन चारों के ऊपर, जनरली सीएफएस पे तो कारो नहीं लगता, पर इन चारों पे तो कारो लगा है ना, तो इन चारों में से किसी पे भी अगर कोई एडवर्स रिमार्क था, किसी भी कंपनी पे, जिस जिसकी स्टैंड अलोन कंपनी पे कोई एडवर्स रिमार्क था, बी पे था, डी पे था कोई एडवर्स रिमार्क, कारो रिमार्क, कारो पी, कारो की रिपोर्टिंग पे इन पे कोई एडवर्स रिमार्क था, तो सीएफएस में बताना पड़ेगा कि कौन कौन से स्टैंड अलोन कंपनी पे हमारे एडवर्स रिमार्क था। सो वेदर एनी क्वालिफिकेशन और एडवर्स रिमार्क है क्या ऑडिटर का, उसकी जो भी कंपनीज इंक्लूड होने वाली है सीएफएस में उनके ऊपर, अगर है तो उसकी डिटेल और बताओ पूरी पैराग्राफ के अंदर। ठीक है सर, तो अपने ये पूरे के पूरे 21 क्लोजेस कंप्लीट हो चुके हैं। रीजन स्टेट अनफेवरेबल और क्वालिफाइड आंसर के रीजन वगैरह, मतलब ये ऐसा है कि आपको ना अगर कोई भी अगर आप नेगेटिव इंपैक्ट दे रहे हो कि हाँ भाई यहाँ पे, यहाँ पे ना कंपनी ने ये रिक्वायरमेंट पूरी नहीं करी, मतलब एडवर्स रिमार्क दे रहे हो किसी भी कारों के अंदर, तो उसका रीजन दे दो, कुल मिला के उसका रीजन दे देना। कभी भी आप अनफेवरेबल क्वालिफाइड बता रहे हो तो उसका रीजन दे दो कि आप किस बेसिस पे आप ये बोल रहे हो, पूरा का पूरा रीजन वहां पे लिख के दो। और अगर कभी आप एक्सप्रेस ही नहीं कर पाए ओपिनियन तो उसका भी बताओ कि क्या फैक्ट है, आप किस वजह से आप आपका ओपिनियन एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो, मैनेजमेंट आपको डाटा नहीं दे रहा है या फलाना ढीकरा आपके साथ क्या इशू हो रहा है। तो अपना बचा है कंपनीज एक्ट का ये सेक्शन वन फोर, अरे भाई।
फिर सेक्शन 143 अब कंपनीज एक्ट क्या है, ये कंपनी तो पूरा कोर्स सेट गया। सेक्शन 143 कुछ रह गया, सेक्शन 143 सबसेक्शन 1, सेक्शन 145, 143 सबसेक्शन 3, दो तो मेन ये काम के, 140 सबसेक्शन 1, 143 सबसेक्शन 3, एक 143 सबसेक्शन 12 जो फ्रॉड रिपोर्टिंग का है। तो सर ना ये मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा, नहीं पढ़ाऊंगा इन द सेंस पढ़ाऊंगा ना, ये आपको मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। एक्चुअली क्या कंपनीज एक्ट की वो पुराना लेक्चर जो अपना पढ़ा हुआ है, जो अभी कंपनीज एक्ट पूरा कोर्स से हट चुका है, पर कंपनीज एक्ट का उसमें इन सेक्शन में कोई चेंज ही नहीं आया, एज इट इज डिटो के डिटो वो के वही पूरे के पूरे एग्जैक्ट वो के वही पढ़े। तो इसमें क्या करता हूँ मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको नीचे लिंक दे देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देता हूँ, इंक्लूडिंग टाइमिंग मैं आपको बता दूंगा कि किस टाइमिंग पे ये सेक्शन मैंने डिस्क्लोज करे हुए, उस टाइमिंग पे मैं आपको बता दूंगा कि ये वाले से आप यहाँ से टाइमिंग के लेके ये वाली वीडियो आप वो रेफर करो, पूरा कंपनी नहीं देखना, केवल इस टाइमिंग से इस टाइमिंग का देख लो, ये वाले सेक्शन आप वहां से उस वीडियो से कवर कर लो जो कंपनी के अपने ऑलरेडी टॉपिक अपन ने वो पूरा का पूरा चैप्टर अपलोड कर रखा है, ठीक है। तो मे बी अगर मैं तुमको डिस्क्रिप्शन में अभी लिंक देना भूल जाऊँ ना कंपनी एक का उस टाइमिंग के साथ, तो मुझे तुम एक काम करना, एक काम करना कमेंट बॉक्स में याद दिला देना, दो तीन कमेंट आ जाएंगे तो मुझे याद आ जाएगा। मैं गलत वैसे मैं याद रखूंगा पर भूल गया ना, गलती से अपलोड करते अपलोड करता है कुछ करता है तो याद नहीं रहती है चीजें, तो ठीक है ना। बाकी मुझे कमेंट कर देना, मेरे को याद रह जाएगा, फिर कमेंट का नोटिफिकेशन से मुझे पता पड़ जाएगा तो मैं फटाफट तुमको दे दूंगा वो। तो बाकी ठीक है। तो सर अपना एक आरओ भी हो गया है, कंप्लीट हो चुका है पूरा का पूरा। दो तीन सेक्शन है वो आपको अलग से उस वीडियो को करने, छोड़ने नहीं भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, तुम छोड़ के चले जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट है, छोड़नी नहीं है, गलती से क्वेश्चन आता है इससे, ठीक है ना। बाकी तुमने पूरा देख ही लिया होगा, Free Fastrack Batch यूट्यूब पे चल रहा है, तो सब्सक्राइब कर लेना तुम यूट्यूब के चैनल को भी, तुमको बहुत सारी और ट्रिक्स निमोनिक्स की वीडियो भी अभी मिलेगी जो अभी यूट्यूब पे नहीं है, आती रहेगी। Telegram Channel पे मैं फ्री में नोट्स बहुत सारे बांटता रहता हूँ, free free notes. Telegram channel का नीचे भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, घुस जाओ Telegram Channel के अंदर, फ्री है क्या चल रहा है। प्लस आपको अगर ये बुक लेनी है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देता हूँ। बुक तो आप देख ही चुके हो, पूरी कलरफुल चार्ट टेबुलर फॉर्मेट वगैरह, इससे पूरी बुक से आपको Free Fastrack Batch भी मिल रहा है, प्लस बहुत समराइज बहुत अच्छी बुक है हंड्रेड परसेंट कवरेज के साथ। ठीक है सर जी, चलो ओके, फिर फिर मिलते हैं अपन जल्दी नेक्स्ट चैप्टर के साथ। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, टाटा बाय बाय।